हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of economics love kaushik स्वागत करता हूं आपका Commerce Wallah में। और दोस्तों 12वीं क्लास इकोनॉमिक्स वाले बच्चों के लिए मैक्रो इकोनॉमिक्स से मैं लेकर आया हूं determination of income and employment वाला चैप्टर, वो भी वन शॉट में, यानी एक वीडियो में पूरा चैप्टर नहीं पूरी यूनिट है ये एक्चुअली जो आपकी कवर अप हो जाएगी। काफी सारे बच्चों की दुखती रग है ये चैप्टर, बहुत सारे बच्चों को इस चैप्टर में कंफ्यूजन रहती है। अगर आप ये चैप्टर दिल से समझना चाहते हो ना तो सारी किताब विताब साइड में रख दो, बुक से अभी कोई लेन देन मत रखो, सीधा डायरेक्ट इस वीडियो पे ध्यान दो, आपको चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर होने लग जाएंगे। और आपको एक इंपॉर्टेंट बात इस बीच में नहीं स्टार्टिंग में बताना चाहता हूं, काफी सारे टीचर्स कुछ ऐसी बातें बताते ही नहीं, काफी सारी बुक्स में ऐसी बातें लिखी नहीं जो बच्चों को बतानी पड़ती है, उससे बच्चा इस चैप्टर को समझता है। और नॉर्मल तरीके से इस चैप्टर को पढ़ाते रहो ना तो बच्चा बहुत सारे कॉन्सेप्ट में कंफ्यूज होता रहता है। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं सीधा इस चैप्टर की। अब इसको पूरा यूनिट बोलते हैं। अगर आप इस पूरी यूनिट को क्लासिफाई करोगे तो इस पूरी यूनिट को तीन चैप्टर में क्लासिफाई किया जा सकता है। पहला बनेगा aggregate demand and related concepts, दूसरा इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर को के से डिनोट कर देते हैं, और तीसरा एक्सेस डिमांड जिसको इन्फ्लेशनरी गैप भी बोलते हैं, और डेफिशिएंट डिमांड इसको डिफ्लेशनरी गैप भी बोलते हैं। एक एक करके सारे कॉन्सेप्ट्स को क्रैक करेंगे। और ध्यान रखना, अगर आपके पास किसी भी ऑथर की बुक है, जिस सीक्वेंस में आपकी बुक में ये चैप्टर दिया हुआ है हम उस वाले सीक्वेंस में नहीं करेंगे, यहां मेरा अपना सीक्वेंस चलेगा। जो बच्चा एंड तक साथ देगा, इस वीडियो को देखेगा, उस बच्चे को वो सारे कॉन्सेप्ट्स बिल्कुल सही तरीके से समझ में आ जाएंगे। थोड़ा धैर्य देने की जरूरत है। आपके पास वीडियो है, मैं बहुत शांति से इसको समझाऊंगा। आपके पास एडजस्टमेंट करने का प्रोसेस है, स्पीड है आपके पास, अपने हिसाब से स्पीड एडजस्ट कर सकते हो। जल्दी अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो स्पीड बढ़ा लो, और बिल्कुल शांति टाइम है तुम्हारे पास, तो जैसे बता रहा हूं वैसे ही इस चैप्टर को लेकर चलो, ठीक है। इस कैटेगरी को छोड़ देते हैं, ये सारे कॉन्सेप्ट मैं कवर कराऊंगा और दोस्तों प्यार से बताऊंगा। इस चैप्टर को अगर समझना है तो तीन चीजें सबसे पहले समझनी जरूरी है। उन तीन चीजों को समझाने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात आपके लिए कि जो ये चैप्टर का नाम है इसमें चार कॉन्सेप्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट सप्लाई की अप्रोच आएगी, सेविंग इन्वेस्टमेंट की अप्रोच आएगी, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर आएगा और excess demand and deficient demand आएगी। ये तो इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में सबसे ज्यादा। लेकिन जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है उसके अलावा भी जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं होते वो भी पेपर में आते हैं। यानी पेपर में जो क्वेश्चन आया है वो सारे इंपॉर्टेंट नहीं होते, आपने दिए भी हैं अभी तक, ग्यारहवीं क्लास तक पेपर देते आए हो और देखो क्या सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट वाले आते हैं क्या? नहीं ना। तो मैं बता रहा हूं तीन चीजें यहां पर समझनी जरूरी है। पॉइंट नंबर वन, कंजम्पशन क्या होता है। अभी आपसे पूछूंगा ना कंजम्पशन क्या होता है तो आपका दिल एक फीलिंग एक्सप्रेस करने की कोशिश करेगा कि कंजम्पशन का मतलब तो यार कुछ खाना होता है, बर्गर खा लिया, रोटी खा ली, चावल खा लिए, कुछ भी खा लिया, खाना होता है, है ना। कोई बोलेगा कंजम्पशन का मतलब यूज करना होता है, मैं फर्नीचर खरीद कर लाया तो मैं फर्नीचर को कंज्यूम कर रहा हूं, पेट के अंदर तो नहीं डाल रहा लेकिन यूज तो कर रहा हूं, मशीन को भी यूज कर रहा हूं। तो दोस्तों कंजम्पशन के बारे में अगर डेफिनेशन बनाई जाए तो बहुत सारी बना सकते हो। एक ऐसी डेफिनेशन है कंजम्पशन की जिसमें कोई डिबेट नहीं होगा, आप सीधा बोल सकते हो, मेरे कहने पर सुनो। कंजम्पशन आपकी इनकम का वो हिस्सा है जो आप खर्च कर देते हो। पैसों की बात करनी है यहां पर। Consumption is the part of income which is consumed. मान लो अगर आपने सौ रुपए कमाए और सौ में से आपने एट्टी रुपीज खर्च कर दिए तो मैं बोलूंगा एट्टी रुपीज आपका कंजम्पशन है। बहुत सिंपल लैंग्वेज में आपको डेफिनेशन क्लियर हो जानी चाहिए, लिखकर भी दे दूंगा अभी आगे। पॉइंट नंबर टू आपको समझना है यहां पर सेविंग। पहले इन दोनों पर फोकस करेंगे। सेविंग क्या है? अब सेविंग का ऐसे ही मतलब समझो, इनकम का वो हिस्सा जो आपने खर्च नहीं किया वो सेविंग होता है। यानी सौ रुपए में से अस्सी रुपए आपने खर्च कर दिए लेकिन बीस रुपए आपने खर्च नहीं किए, ये आपकी सेविंग है। ठीक है जी। और थर्ड नंबर का कॉन्सेप्ट है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट की बारी जब आएगी तब इसको समझा दूंगा, अभी कंजम्पशन और सेविंग पे अपना फोकस रहेगा। ठीक है जी। अगर मैं आपसे बोलूं इस डेटा को छोड़ दो, आपसे सीधा सीधा बोलता हूं कि मान लो कंजम्पशन आपने किया है हंड्रेड रुपीज का और सेविंग आपने की है फिफ्टी रुपीज की, तो बताओ आपकी इनकम कितनी है? तो बहुत आसानी से बच्चे बता देंगे, ये तो कोई छोटी क्लास का बच्चा ही बता देगा। सौ रुपए का माल खरीद लिया, पचास रुपए बचा लिए, तो डेढ़ सौ रुपए मेरी इनकम होगी। दोस्तों इस चैप्टर में इनकम को हम वाई से डिनोट करेंगे क्योंकि आई से हम डिनोट कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट को। एस हो गया सेविंग, सी हो गया कंजम्पशन। बड़ा शांतिपूर्वक ढंग से समझना इस चीज को। तीनों की डेफिनेशन देख लो, वो भी करा दूंगा। तो आपको यह बात पता लगती है कि 100 प्लस 50 is equal to डेढ़ सौ, यानी जो भी आपका कंजम्पशन का अमाउंट था आपने उसमें प्लस कर दिया सेविंग का अमाउंट, और जो आपके पास अमाउंट है वो इनकम आ गया। तो consumption plus saving is equal to income, ये फॉर्मूला बन गया। आप इसको ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, income is equal to consumption plus saving, जैसे मर्जी लिख दो।
जैसे मर्जी। ये इस चैप्टर का बेस फॉर्मूला है। इस फॉर्मूला के बेसिस पर जितने भी इस चैप्टर में फॉर्मूलाज होंगे वो बनाए जाएंगे। अब उस चैप्टर में थ्योरी भी है और न्यूमेरिकल भी है। पेपर में थ्योरी भी आएगी, न्यूमेरिकल भी आएगा और डायग्राम का भी खेल, यानी डायग्राम का भी जलवा है इस चैप्टर में। वो भी धीरे धीरे साथ के साथ आपको क्लियर कट दिमाग में बसता रहेगा। चलो जी, डेफिनेशन लिखिए आपके लिए प्यारी प्यारी। कंजम्पशन क्या होता है? तो consumption is the part of income that is consumed, okay, and saving is the part of income that is not consumed. कितनी आसान बात है ना। अब लिखो that is consumed या स्पेंड, एक ही बात है। और saving is the part of that is saved, ऐसे भी लिख लोगे तो नंबर नहीं कटेंगे, लैंग्वेज अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो। इनकम के बारे में लिखा है, income is the sum total of consumption and saving, यानी income is consumption plus saving. ये आपको कभी भूलना ही नहीं है, समझ रहे हो दोस्तों। ये चैप्टर बना कैसे है ये समझो। देखो, अमेरिका में 1930s के टाइम पर, एक्चुअली ईयर तो 1928 था लेकिन बुक्स में 1930s लिखा होता है, उस टाइम पर बहुत बड़े लेवल की इकोनॉमिक प्रॉब्लम आई थी जिसको हम बोलते हैं द ग्रेट डिप्रेशन। अमेरिका बहुत बड़ी समस्या में फंस गया था और जब इकोनॉमी में ऐसी रिसेशन और डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम आती है ना, आप इन वर्ड्स का मतलब नहीं समझ पा रहे होंगे, आगे आ जाएगा। तो ऐसी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए कुछ पॉलिसीज बनाई जाती हैं जो इकोनॉमिस्ट बनाते हैं। तो उस टाइम बहुत सारे इकोनॉमिस्ट पॉलिसी बना रहे थे और वो पॉलिसी अप्लाई करने पर अमेरिका की इकोनॉमी रिकवर नहीं कर पा रही थी, ठीक नहीं हो पा रही थी। लेकिन उस बीच में एक मेजर मेन इकोनॉमिस्ट आए जिनका नाम था जॉन मेनार्ड कीन्स। इनकी बनाई हुई पॉलिसीज के बिहाफ पे अमेरिका रिकवर करने लगा और पूरे देश के अंदर एक इकोनॉमिक वेलफेयर का माहौल धीरे-धीरे क्रिएट होने लगा। तो British economist John Maynard Keynes को बोलते हैं हम फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। नहीं, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स तो एडम स्मिथ है, ये फादर ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक्स हैं, ठीक है, मैक्रो इकोनॉमिक्स के स्पेशल। तो दोस्तों इन्होंने एक बुक लिखी, बुक का नाम था the general theory of employment interest and money. ये बुक लिखी थी 1936 में। इस बुक में इन्होंने बहुत सारे इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट डाले और ये दिखाया कि ये दूसरे इकोनॉमिस्ट से कैसे डिफरेंट है, दूसरे इकोनॉमिस्ट क्या सोचते हैं और ये थोड़ा अलग कैसे सोचते हैं। बहुत सारी थ्योरी दी। बस इस बुक के कॉन्सेप्ट का ही छोटा सा हिस्सा इस चैप्टर में गिवन है। तो इस चैप्टर में मेनली कीन्स की बताई हुई थ्योरी गिवन है। आप देखते होंगे ना कीन्स की थ्योरी, क्लासिकल की थ्योरी। तो क्लासिकल दूसरे इकोनॉमिस्ट थे और कीन्स की अलग थ्योरी थी। इनमें डिफरेंस है दोस्तों। दूसरा इकोनॉमिस्ट क्या सोचते थे, कीन्स क्या सोचता था, वो एक बारी तय करते हैं और उसके साथ साथ आपका चैप्टर कवर अप होने लग जाएगा। देखो जरा, बेसिकली दोस्तों ये कंजम्पशन लिखा है, ये इनकम लिखा है, इन दोनों में क्या रिश्ता होता है? What is the relationship between consumption and income? Normally लोग क्या सोचते हैं कि जैसे जैसे इनकम बढ़ती है, जैसे जैसे अमीरी आती है, कंजम्पशन बढ़ने लग जाता है, और जैसे जैसे इनकम कम होती है कंजम्पशन भी कम होता है। अब आप भी देख लो ना, आपके पास ज्यादा पैसे आएंगे, आप ज्यादा पैसों का सामान खरीद लोगे, और जब किसी के पास गरीबी आएगी मतलब उसकी इनकम कम होने लग जाएगी, फिर वो खर्चा भी कम करेगा। तो बेसिकली ये बोल दिया इनकम के बढ़ने पे कंजम्पशन बढ़ता है, इनकम के कम होने पे कंजम्पशन कम होता है, यानी इनकम और कंजम्पशन के बीच में पॉजिटिव रिलेशन है। पॉजिटिव रिलेशन को आप डायरेक्ट रिलेशन भी बोल सकते हो, सिंपल, ऐसा नॉर्मल। कीन्स क्या कहते थे इस बारे में? कीन्स कहते थे आप सही हो। कीन्स किसी को गलत नहीं बोले, इन्होंने बोला आप सही हो, लेकिन आप यहां पर एक बात बताना भूल गए। चलो इनकम से कंजम्पशन का रिलेशन होता है, इट इज गुड, लेकिन यह बात बताओ जब आपकी इनकम जीरो होगी तब कंजम्पशन होगा या नहीं होगा? बाबू जब आपकी इनकम जीरो है ना, यानी आपके पास पैसे नहीं है, तो आप क्या खाना नहीं खाओगे? खाना खाएंगे। कंजम्पशन होता है जब इनकम जीरो होती है तब भी। हमारे जिंदा रहने के लिए, सर्वाइवल के लिए कंजम्पशन बहुत जरूरी होता है। असली जिंदगी की बात करो अपने प्यारे देश भारत में, अगर किसी बंदे की इनकम जीरो है, वो प्यार से कहीं जाएगा मंदिर, गुरुद्वारे, गिरजाघर में, वो भंडारा बट रहा होगा, अपना पेट भर लेगा बढ़िया से, लंगर चल रहा होगा, पेट भर लेगा, भूखा नहीं रहेगा। हो सकता है इनकम जीरो है लेकिन खाना फिर भी खाएगा, कंजम्पशन करेगा, करेगा ना। लेकिन इकोनॉमिक्स में हम ये अज्यूम नहीं करते कि लंगर खा रहे हैं, भंडारा खा रहे हैं। हम ये मान लेते हैं कि अगर किसी की इनकम जीरो है वो तब भी कंजम्पशन करेगा, कुछ ना कुछ कंजम्पशन तो करेगा ही करेगा, समझ रहे हो, कोई ना कोई अमाउंट तो कंज्यूम करेगा, लेकिन जो ये पैसा कंजम्पशन के लिए लाएगा ये बैंक से लोन मांग कर लाएगा, समझे? तो कीन्स बोलते हैं कि कंजम्पशन के बढ़ने, इनकम के बढ़ने से कंजम्पशन बढ़ता है, इनकम के कम होने से कंजम्पशन कम होता है, ये बात ठीक है। और इस वाले कंजम्पशन को हम बोलेंगे दिस इज इंड्यूस्ड कंजम्पशन। क्या बोलेंगे बाबू? Induced consumption. अब मैं कंजम्पशन को शॉर्ट में ऐसे लिख रहा हूं, आधा कंजम और ऊपर एन, आप पूरा लिखना, ठीक है। लेकिन जब हमारी इनकम जीरो होती है तब भी हम कुछ ना कुछ अमाउंट कंज्यूम करते हैं, कोई ना कोई पैसा तो कंज्यूम करते हैं, मतलब उतने रुपए का सामान खरीदेंगे, खाना खाएंगे। तो इस स्पेशल टाइप ऑफ कंजम्पशन को हम बोलते हैं ऑटोनॉमस कंजम्पशन।
ऑटोनॉमस बोल लो, ऑटोनॉमस बोल लो, अपने हिसाब से जैसा बोलना है वैसा बोल लो। ऑटोनॉमस कंजम्पशन होता है। हाँ, अब याद आ रहा होगा सर स्कूल में कहीं बात चली थी, बुक में कहीं लिखा तो था, एक ऑटोनॉमस कंजम्पशन होता है, एक इंड्यूस्ड कंजम्पशन होता है। तो बाबू अगर डिफाइन करना चाहो तो कैसे करोगे? डेफिनेशन इंड्यूस्ड कंजम्पशन की, it is the consumption which is positively related with the level of income. अब ऑटोनॉमस कंजम्पशन की definition, it is the consumption at zero level of income. जब इनकम जीरो है तब जितना भी कंज्यूम किया है वो ऑटोनॉमस कंजम्पशन है। अब इसकी और डेफिनेशंस भी है बुक में, ऐसा बोलते हैं ये कंजम्पशन का इनकम के साथ तो कोई रिश्ता हुआ ही नहीं क्योंकि इनकम तो जीरो है, तो it is the consumption which is not related with level of income, या फिर it is the consumption which is independent of income. अब ये जो इंडिपेंडेंट मैंने वर्ड बोला है ना, बुक्स में यही लिखा है। इंडिपेंडेंट का मतलब होता है नॉट रिलेटेड, रिश्ता ही नहीं है मतलब। तो आप जो मैं लैंग्वेज बोल रहा हूं उस हिसाब से भी लिख सकते हो, नंबर नहीं कटेगा आपका, जो भी बता रहा हूं। लैंग्वेज अपने हिसाब से मक्खन मलाई बनाओ और बस कॉन्सेप्ट गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। तो मान लेते हैं, अब बाबू ढंग से मेरी बात को समझना, बहुत अंदर की बात करूंगा, ठीक है। एक बार को हम यहां पर आपसे कंजम्पशन की बात कर रहे थे, तो धीरे धीरे कंजम्पशन के साथ साथ सेविंग के कॉन्सेप्ट पे भी आ जाओ। देखो जी, जब तुम्हारी इनकम बढ़ेगी तो तुम सेव भी ज्यादा करोगे। अब अमीर होने पर बंदा कंज्यूम भी ज्यादा करता है, सेव भी ज्यादा करता है, तो इनकम बढ़ने पर सेविंग भी ज्यादा होती है, और जब इनकम कम हो जाती है तो लोग बचत भी कम करते हैं, सेविंग कम भी हो जाती है। तो कीन्स बोलते हैं ये बात ठीक है, लेकिन what happens when income is zero, क्या तब कोई सेव करेगा? अपने दिमाग में क्या बात आती है, अबे खाने के तो वांदे हो रहे हैं, यानी इनकम जीरो है तो खाना तो खा नहीं पा रहे, बड़ी मजबूरी से हमें उधार लेकर खाना खाना पड़ेगा क्योंकि सर्वाइवल बॉडी के लिए जिंदा रहना बहुत जरूरी है। तो यार सेविंग कौन करेगा यार, हैं? तो बाबू सेविंग का सही मतलब अब समझना तुम। देखो कीन्स बोलते हैं पहली बात तो जब इनकम जीरो होती है तब भी सेविंग होती है। क्यों? इसको कंजम्पशन से कनेक्ट करना जरा। जब इनकम जीरो है तब तुमने पचास रुपए का मान लो खाना खा लिया, ये पचास रुपए लाए कहां से? ये पचास रुपए लाए आप लोन से, यानी आपको अभी पचास रुपए देने हैं बैंक के या किसी और के भी जहां से भी लोन लिया है। तो दोस्तों वैसे तो तुम समझते हो सेविंग वो हिस्सा है जो तुमने बचा के रखा हुआ है, तुम्हारे काम आएगा भविष्य में। एक्चुअली दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा कि जब हमारी इनकम जीरो होती है ना, और हमने कुछ कंज्यूम कर लिया, ये पैसा हमने लोन पे उठाया था, तो इस अमाउंट को हम बोलेंगे ये भी हमारी सेविंग है। तो जो ये माइनस, मतलब सेविंग तो एक पॉजिटिव अमाउंट होता है जो हम खर्च करेंगे भविष्य में हमारे काम आएगा, लेकिन ये खर्च नहीं करेंगे तो उधार चढ़ गया, इसको तो भविष्य में उतारना है, है? तो सेविंग का सही मतलब एक ऐसा अमाउंट आपके पास हो, सेविंग का सही मतलब समझना, सेविंग का मतलब होता है एक ऐसा अमाउंट आपके पास जो भविष्य में आप इस्तेमाल करोगे। अगर आपके पास पॉजिटिव अमाउंट है तो भविष्य में आप उसको खर्च कर लोगे, किसी इमरजेंसी में या शादी में या फॉरेन स्टडी करने जाओगे या पार्टी करोगे, करते हो ना। लेकिन शुरुआत में ही आपके पास एक नेगेटिव कर्जा चढ़ा हुआ है, तो बाबू भविष्य में इसको भी इस्तेमाल करना है। कैसे? इस कर्जे को उतार के। ये किताबों में लिखा ही नहीं टीचर ढंग से, मैंने देखा खुद पर्सनली, बताते ही नहीं। तो जब इनकम जीरो होती है वहां पर जो भी हमने कंजम्पशन किया होता है, जो भी उधार का पैसा लिया होता है, ये हमारी एक्चुअली असलियत में सेविंग तो नहीं है, उल्टी सेविंग है। उल्टी मतलब अप, सेविंग का अपोजिट हो गया यार ये, तो वो फील लेकर आओ। तो इसको नेगेटिव अमाउंट लिखते हैं माइनस पचास, तो ये हमारी डिस सेविंग कहलाती है। सेविंग का उल्टा डिस सेविंग है, तो ये सेविंग ही ना, इसको हम बोलते हैं दोस्तों ऑटोनॉमस सेविंग, ऑटोनॉमस सेविंग। और ऐसी सेविंग जो इनकम के साथ पॉजिटिवली चले, उस यानी जिसका इनकम के साथ पॉजिटिव रिलेशन हो, इस सेविंग को बोलते हैं हम इंड्यूस्ड सेविंग। अभी थोड़ी सी क्लैरिटी रह गई होगी, मैं जानता हूं, धीरे धीरे दे रहा हूं। पेपर में क्वेश्चन आया, क्वेश्चन आया जी, इंड्यूस्ड सेविंग क्या होती है? तो इंड्यूस्ड सेविंग वो सेविंग होती है जिसका इनकम के साथ पॉजिटिव रिलेशन है। फिर ऑटोनॉमस सेविंग क्या होती है? ऑटोनॉमस सेविंग वो सेविंग होती है जो जीरो लेवल ऑफ इनकम पे हो, it is the saving at zero level of income. या फिर बुक के हिसाब से लिखोगे, ऐसी सेविंग जिसका इनकम से कोई रिश्ता नहीं है, इनकम तो है ही नहीं यहां पर, रिश्ता क्या होगा फिर? तो it is the saving which is not related with the level of income, या it is the saving which is independent of income. काफी सारी बुक की लैंग्वेज बोल देता हूं, जो तुम्हारे को सूट कर रही है वो लिख देना, नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, उम्मीद करता हूं यहां तक आपका दिमाग धीरे धीरे चलना स्टार्ट हुआ होगा। अब एक फील लेना जरा, तब समझ में आएगा। देखो जी, मान लो income is equal to consumption plus saving होता है, ठीक है जी, होता है, बिल्कुल होता है। मान लो आपकी इनकम जीरो है, फिर भी आपने पचास रुपए का लोन लेकर खाना खा लिया, तो सेविंग कितनी होगी? मैं कह रहा हूं जितना आपने लोन लिया है वो माइनस की सेविंग हो गई, और टोटल कर लो जरा, ये कंजम्पशन और ये सेविंग, ये माइनस का निशान है ना, टोटल जीरो ही आएगा, यानी ये फॉर्मूला हमेशा सेट बैठेगा।
ध्यान रखना इस चीज को। तो अब चाहे तुम इस बात को अपने दिमाग के अंदर बसा पा रहे हो या नहीं बसा पा रहे हो, बट आपको याद रखना पड़ेगा जब इनकम जीरो होती है तब हमने जितने भी रुपए का खाना खाया है, यानी जितने भी रुपए का कंजम्पशन किया है, वो जो भी पैसा हमने लोन लिया था वो लोन का अमाउंट उल्टी यानी नेगेटिव सेविंग होता है, उसको ही हम बोलते हैं ऑटोनॉमस सेविंग। तो कुल मिला के आपके यहां पर कुछ कॉन्सेप्ट क्रैक होते हैं दोस्तों। एक कंजम्पशन, ये दो तरीके का होता है, एक होता है ऑटोनॉमस कंजम्पशन, एक होता है इंड्यूस्ड कंजम्पशन। ठीक है जी। फिर आती है जी सेविंग। सेविंग दो तरीके की होती है, एक होती है ऑटोनॉमस सेविंग और एक होती है इंड्यूस्ड सेविंग। इतनी बातें आपके दिमाग के अंदर बसनी चाहिए, बस यहीं से हम अपने कॉन्सेप्ट को आगे चालू रखेंगे और धीरे-धीरे आपकी बल्ले-बल्ले होने लग जाएगी। ठीक है जी। अगला बताता हूं, इसके आगे हम क्या पढ़ेंगे, कंजम्पशन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। देखो आपको ये तो पता लग गया कि इनकम और कंजम्पशन का कोई ना कोई रिश्ता तो है। अगर मैं बात करूं इंड्यूस्ड कंजम्पशन की तो इनकम और कंजम्पशन का पॉजिटिव रिश्ता है, और अगर मैं बात करूं ऑटोनॉमस कंजम्पशन की तो वहां बोल लो कोई रिश्ता नहीं है। यानी जब इनकम जीरो है तब जो पैसा कंज्यूम किया है वो सारा पैसा ऑटोनॉमस कंजम्पशन है। तो यार जो भी रिश्ता हो, इनकम और कंजम्पशन का कुछ तो रिश्ता है, चाहे आपको रिश्ता पल्ले पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा है, लेकिन आप एक बात जानते हो इनकम और कंजम्पशन में कोई ना कोई रिश्ता है। दोस्तों इस रिश्ते को बोलते हैं हम कंजम्पशन फंक्शन। नया कॉन्सेप्ट है। तो दोस्तों यहां पर लिखा है आपके लिए कंजम्पशन फंक्शन, और इस कंजम्पशन फंक्शन का दूसरा नाम है प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। ये एक मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट है जो आपके सामने आएगा। ये कंजम्पशन फंक्शन की अगर डेफिनेशन लिखोगे तो कैसे लिख सकते हो, लिखो इट इज फंक्शनल रिलेशन। चलो मैं डेफिनेशन अभी आपको लिख कर दे रहा हूं आगे। It is functional relation between consumption and income. Consumption and income का रिलेशन प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है। अब ये मैथमेटिकल है, यानी यहां पर न्यूमेरिकल पोर्शन थोड़ा स्टार्ट हो जाता है आपका। ये कंजम्पशन फंक्शन दो तरीके का होता है, एक होता है जी एवरेज, एक होता है जी मार्जिनल। अब देखो आपका नाम कुछ ना कुछ है, मेरा नाम love kaushik है, मेरा नाम लव है, कौशिक मेरा सरनेम है, है ना, जो मेरे पूर्वजों से मुझे मिला है, पापा से, दादा से, परदादा से। आपके नाम के आगे भी एक सरनेम लगता है। तो ऐसे ही कंजम्पशन फंक्शन का एक नाम एवरेज है, एक का मार्जिनल है, इसके आगे भी एक सरनेम लगेगा, जैसे कि ये प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, तो एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, ये पहला टाइप ऑफ कंजम्पशन फंक्शन है। और दूसरा सरनेम लगा दो, प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम। चलो जी सरनेम लग गया। अब दोस्तों ये जो इतना बड़ा बड़ा नाम है इसको शॉर्ट में लिखना अलाउड भी है, इसको लिखेंगे हम ए पी सी, तो ये बन गया ए पी सी। आपको ध्यान आ रहा होगा, अरे हाँ हाँ हाँ। और इसको लिखेंगे M P C, M P C. इनका है ना मैथमेटिकल कैलकुलेशन होती है, उसके हिसाब से इनकी डेफिनेशन भी बन जाएगी। देखो जी, अगर मैं कंजम्पशन और इनकम को डिवाइड कर देता हूं तो जो भी मेरे पास वैल्यू आएगी उसको बोलते हैं एपीसी। तो कोई पूछ ले आपसे व्हाट इज एपीसी, तो आप बोलोगे it is the ratio of consumption and income. Consumption और इनकम को डिवाइड कर दिया ना, ठीक है। और एमपीसी क्या होता है? तो एमपीसी होता है change in consumption upon change in income. ये डेल्टा का मतलब चेंज है, चेंज का मतलब होता है गैप। दो वैल्यू गिवन होगी इनकम की, दो वैल्यू गिवन होगी कंजम्पशन की, उनका गैप देखेंगे। मैं अभी सॉल्व करके दिखा दूंगा आपको। अगर डेफिनेशन की बात है तो देखो पहले ये देख लो, consumption function refers to the functional relationship between consumption and income. हो गया काम। अगला एपीसी क्या होता है? It is the ratio of consumption and income, यानी फॉर्मूला भी लिख सकते हो, एपीसी कंजम्पशन और इनकम की रेशियो है। फिर एमपीसी क्या होता है? It is the ratio of change in consumption and change in income. Change in consumption मतलब delta C, change in income मतलब डेल्टा वाई। तो एमपीसी आपने लिख भी दिया यहां पर delta C upon delta Y. जैसा कि मान लो एक क्वेश्चन ले लेते हैं, एक क्वेश्चन है, आपको यहां पर कंजम्पशन की वैल्यू दी हुई है 40 और इनकम की वैल्यू दी हुई है 100। आप आसानी से एपीसी की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हो। ये करोगे ऐसा लिखकर कंजम्पशन अपॉन इनकम, कंजम्पशन 40 है, इनकम 100 है, आप निकालोगे 0.4 आंसर आ जाएगा। इस क्वेश्चन में एमपीसी की वैल्यू नहीं निकल सकती थी क्योंकि एमपीसी निकालने के लिए आपको चेंज निकालना पड़ता है, और जब चेंज आप निकालते हो तो चेंज तो तब निकलता है जब आपके पास कम से कम दो वैल्यूज गिवन हो, है ना। इस बात को जरा ध्यान से सुनना। तो एक नया क्वेश्चन लेते हैं। मान लो ऐसा लिखा हुआ है जब आपकी इनकम 100 रुपए है तो आप कंजम्पशन करते हो 40 रुपए का, वाई वन सी वन लिख दिया। अगर आपकी इनकम बढ़कर 200 रुपए हो जाए तो आपने कंजम्पशन बढ़ा दिया 40 से 80 का। अब निकालो एमपीसी, तो आप क्या करोगे, दो इनकम की वैल्यू है, दोनों का अंतर निकाल लो, 200 और 100 का डिफरेंस चेंज इन वाई होगा, जिसे बोलेंगे 100। कोई कैलकुलेशन करके दिखाने की जरूरत नहीं है, इतना स्मार्ट आपको माना जाता है, इतना बड़े हो गए आप, ठीक है। दो कंजम्पशन का डिफरेंस 40 और 80 का डिफरेंस, डिफरेंस पॉजिटिव ही लेना हमेशा।
डेल्टा सी कहलाएगा, 80 में से 40 गए तो इट इज 40। अब निकाल लो जी एमपीसी, ये क्या होता है, delta C upon delta Y, यानी डेल्टा सी 40 है, डेल्टा वाई 100 है, इसकी वैल्यू भी 0.4 आ गई। इस एग्जाम्पल में आ गई एपीसी और एमपीसी की वैल्यू बराबर, हमेशा बराबर नहीं होती, बराबर हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती, डिपेंड करता है। ठीक है जी, यहां तक बात हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे आ जाते हैं दोस्तों सेविंग और इनकम के रिश्ते पर। सेविंग और इनकम के रिश्ते पर दोस्तों, सेविंग और इनकम के बीच में भी एक रिलेशन होता है, आपको पता है ना। तो सेविंग और इनकम का जो रिलेशन होता है उसे बोलते हैं सेविंग फंक्शन। जैसे कंजम्पशन फंक्शन था, ऐसे ही आपको सेविंग फंक्शन पढ़ना है, तो मैं आपको बताना शुरू कर देता हूं। ये लिखा मैंने सेविंग फंक्शन, फंक्शन मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं। और दोस्तों सेविंग फंक्शन का दूसरा नाम है प्रोपेंसिटी टू सेव। बच्चा पूछेगा सर ये प्रोपेंसिटी का मतलब तो बताओ। प्रोपेंसिटी का मतलब होता है आपकी प्रवृत्ति, प्रवृत्ति मतलब नेचर काइंड ऑफ थिंग, आपकी सेव करने की प्रवृत्ति कैसी है, इसको जस्टिफाई करेंगे न्यूमेरिकल में। ठीक है, चलो जी, propensity to save saving function का दूसरा नाम है, और ये भी दो तरीके का होता है। एक होता है average propensity to save, short form लिख सकते हो, अलाउड है, कोई नंबर नहीं काटेगा। एक होता है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव। अब इनकी डेफिनेशन दो जी भैया, सेविंग को अगर इनकम से डिवाइड कर दो तो एपीएस आता है, और अगर चेंज इन सेविंग को चेंज इन इनकम से डिवाइड कर दोगे तो एमपीएस आता है। उसके लिए इनकी वैल्यूज दी होगी, डिवाइड करके हम इनकी वैल्यूज को निकाल भी लेंगे। लेकिन आप डेफिनेशन देखो, डेफिनेशन काम की है, ये लिखा है जी सेविंग फंक्शन रेफर्स, पेन का कलर चेंज करेंगे, to the functional relationship between consumption and income. आ, Babu consumption नहीं है, सेविंग है। सेविंग फंक्शन सेविंग और इनकम का रिश्ता होता है। APS is the ratio of saving and income, यानी सेविंग और इनकम की रेशियो निकाल दो एपीएस। और MPS is the ratio of change in saving and change in income, यानी change in saving upon change in income कर दो। आपको उम्मीद करता हूं मेरी बात समझ में आ रही होगी, इनके डायग्राम भी कराऊंगा, अभी धीरे धीरे आप मेरी बात समझते रहना। कुल मिला के दोस्तों देखो, <clears throat> कंजम्पशन के बारे में सुनो। कंजम्पशन मैंने बताया कि कंजम्पशन को हम डिनोट करेंगे सी से, जहां जहां सी लिखा होगा इसका मतलब कंजम्पशन होगा। कंजम्पशन हमारा दो तरीके का होता है, एक होता है ऑटोनॉमस कंजम्पशन और एक होता है इंड्यूस्ड कंजम्पशन।
अब देखना दोस्तों, ऑटोनॉमस कंजम्पशन को हम सी बार से डिनोट करते हैं और इंड्यूस्ड कंजम्पशन को हम एमपीसी मल्टीप्लाइड बाय वाई से डिनोट करते हैं। तो एक इक्वेशन बनती है यहां से, consumption is equal to autonomous consumption की जगह लिखता हूं सी बार और इंड्यूस्ड कंजम्पशन की जगह लिखता हूं एमपीसी मल्टीप्लाइड बाय इनकम। ये लो जी, ये कंजम्पशन फंक्शन की इक्वेशन होती है। आपकी बुक में है ना ऐसे क्वेश्चन दिए हुए हैं, देखो ऐसे लिखा है consumption is equal to hundred plus zero point eight Y, और इस इक्वेशन से पूछ लिया बताओ यहां पर ऑटोनोमस कंजम्पशन कितना है, तो बाबू जो हंड्रेड है ये ऑटोनोमस कंजम्पशन है। एमपीसी कितना है, जो जीरो पॉइंट एट है ये एमपीसी है। ऐसे इक्वेशन लिखी हुई है, काफी सारी जगह लिखा हुआ है consumption is equal to A plus B into Y. अब ए और बी क्या है बाबू, जो कंजम्पशन फंक्शन में शुरू में खुली वैल्यू लिखी होती है ये ऑटोनोमस कंजम्पशन होता है, जो बी है वो एमपीसी है। ध्यान रखना ये कंजम्पशन फंक्शन की इक्वेशन है, इससे रिश्ता नाता आपका आगे जुड़ेगा ही जुड़ेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जी। <clears throat> ये तो मैंने आपको सिर्फ कंजम्पशन फंक्शन की बात बताई है। ठीक है, अब सेविंग के बारे में बता देता हूं। देखो जी, जो टोटल सेविंग है उसको हम एस से डिनोट करते हैं, ये भी होता है ऑटोनोमस सेविंग्स, लिख देता हूं आपके लिए, autonomous saving plus induced saving, यानी जो दो टाइप ऑफ सेविंग है दोनों को जोड़ दो, टोटल सेविंग आ जाएगी। ठीक है जी, अब ऑटोनोमस सेविंग को हम डिनोट करते हैं एस बार से, और दोस्तों आपको पता है ना ऑटोनोमस सेविंग वो सेविंग होती है जब आपके पास पैसे नहीं थे तब आपने कर्ज का जो अमाउंट लिया था, यानी ये सेविंग प्लस अमाउंट नहीं होती, कर्जा होता है, ये लोन होता है, नेगेटिव अमाउंट होती है, तो इसको माइनस एस बार से डिनोट करते हैं, हमेशा ध्यान रखना। और इंड्यूस्ड सेविंग होता है आपका एमपीएस मल्टीप्लाइड बाय वाई से, जैसे कंजम्पशन का था। अब तो सेविंग की इक्वेशन बन गई minus S bar plus MPS into Y. कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा सेविंग के बारे में ऐसा लिखा होगा minus hundred plus zero point two into Y, तो आप समझ जाना जो माइनस में वैल्यू लिखी है वो ऑटोनोमस सेविंग है और जो वाई के साथ लिखा है वो एमपीएस है। इतना क्रैक कर लोगे दिमाग के अंदर धीरे धीरे चीजें बसने लगी हैं, सॉर्टेड होने लगा है मैटर, कोई दिक्कत नहीं है। चलो जी, ये चीज आपको क्रैक हो गई है। आगे बढ़ते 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 जो समझदार बच्चा है ना, देखो जो बच्चा दिल से इस चैप्टर को क्रैक करना चाहता है वो मेरे साथ अब बना रहेगा। दो तरीके के बंदे होते हैं, एक होते हैं डूअर्स, एक होते हैं ड्रीमर्स। ड्रीमर्स तो छोटी मोटी कोई भी क्लास स्टार्ट कर लेते हैं, थोड़ी देर देख के बोर होके निकल लेते हैं। जो डूअर्स होते हैं ना, वो सच में सपने सच करना जानते हैं। वो चाहे थोड़ी परेशानी होगी, थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन वो पूरी क्लास देखेंगे, चाहे स्पीड बढ़ाकर देख ले, जो समझाया जा रहा है उसको ढंग से समझेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। वो नंबर भी लाते हैं यार, अभी समझ जाओ अभी ले आओगे, फिर बाद में समझने का कभी-कभी टाइम रहता नहीं है, ठीक है, कोई बात नहीं। देख लो जी, अभी तक जो जो बातें बता रहा हूं उस पर फोकस करेंगे। मैंने आपको बताया कंजम्पशन दो तरीके का होता है, कंजम्पशन फंक्शन भी दो तरीके का होता है, सेविंग दो तरीके की होती है, सेविंग फंक्शन भी दो तरीके का होता है। अब थोड़ी सी मैथ्स वाली बात कर लो बाबू, मैथमेटिकल बातें चलती हैं। देखो जी, आपको पता है, मुझको ही पता है, कंजम्पशन और सेविंग को प्लस कर दोगे तो इनकम के बराबर आ जाएगा अमाउंट, आ जाएगा, ठीक है। अब मेरे कहने से आपको पता है कि दोनों साइड, ये हो गई लेफ्ट हैंड साइड, ये हो गई राइट हैंड साइड, इन दोनों साइड किसी भी एक अमाउंट से डिवाइड कर दो तो कोई फर्क पड़ेगा? जैसे देखो यहां लिखा है पांच प्लस पांच इज इक्वल टू दस। अब इधर भी दो से डिवाइड कर दो, इधर भी दो से डिवाइड कर दो, तब भी इधर आंसर फाइव आएगा, तब भी इधर आंसर फाइव आएगा, यानी दोनों साइड सेम अमाउंट से डिवाइड करने पे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मैं इधर इस इक्वेशन में ऐसा ही कुछ करने वाला हूं, आपको दिखाई दे जाएगा अभी चमत्कार। दोस्तों मैं दोनों साइड है ना क्या करने वाला हूं, देखो इधर लिखा है कंजम्पशन प्लस सेविंग, इसको मैं वाई से डिवाइड करूंगा, इधर लिखा वाई, इसको भी मैं वाई से डिवाइड करूंगा। अब देखो इसके तो खुले खुले हो जाएंगे, consumption upon income plus saving upon income, इधर रहेगा वाई से वाई गया वन। आप देख पा रहे हो कुछ, कंजम्पशन अपॉन इनकम फॉर्मूला होता है एपीसी का, सेविंग अपॉन इनकम फॉर्मूला होता है एपीएस का, इज इक्वल टू वन, यानी एपीसी प्लस एपीएस दोनों को जोड़ दो तो आपके पास वन आता है। ये कंजम्पशन वाली साइड है, ये इनकम वाली साइड है। एक आपका फॉर्मूला देखा बेस फॉर्मूला से बना है, यानी एग्जाम में कभी-कभी दिया होता है, क्वेश्चन है कि एपीसी की वैल्यू 0.7 है, आप एपीएस निकालो, आप क्या करोगे भैया, एपीसी 0.7 है, एपीएस ऐसे ही रहने दोगे is equal to one, APS हो जाएगा वन में से 0.7 माइनस, तो एपीएस हो जाएगा वन माइनस जीरो पॉइंट सेवन यानी 0.3। आप आसानी से अपने हिसाब से कैलकुलेशन कर लेना, वो तो कोई टकराव की बात नहीं है, हर बंदा अपने अलग हिसाब से कैलकुलेशन करता है। सॉर्टेड है मैटर। चलो इसी के हिसाब से आगे एक चीज और सिखा रहा हूं आपको। कंजम्पशन प्लस सेविंग इनकम होता है, मैं दोनों साइड को अगर डेल्टा से डिवाइड कर दूं कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई भी चीज से डिवाइड कर सकते हो, मैं डेल्टा से कर रहा हूं, आप स्टार हैश वगैरह किसी से भी मल्टीप्लाई कर दो, मल्टीप्लाई करो डिवाइड करो, कोई फर्क नहीं पड़ता इक्वेशन पे। लेकिन मैं उस चीज से करूंगा ना जो काम में आएगी, काम में आएगा। देखो डेल्टा से मल्टीप्लाई सी को किया तो ये डेल्टा सी, प्लस इसको किया तो ये डेल्टा एस, इसको डेल्टा से मल्टीप्लाई किया तो डेल्टा वाई। अब मैं दोनों साइड इक्वेशन को डिवाइड कर दूंगा डेल्टा वाई से, कर दिया जी।
कर दिया जी, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर आप बोलोगे लव सर ऐसा कर क्यों रहे हो, लेकिन अब कुछ ना कुछ कंक्लूजन निकालने के लिए कर रहा हूं, आपके काम में बात आएगी। ठीक है जी, कर दिया। अब आप देखो उस्ताद, डेल्टा वाई से डेल्टा वाई किया वन, ये formula delta C upon delta Y, ये एमपीसी का फॉर्मूला है, plus delta S upon delta Y MPS का फॉर्मूला है, और ये वन। यहां से भी एक आइडेंटिटी आपके पास आ गई। तो एक बात ध्यान रखना कि कंजम्पशन का एपीसी और सेविंग का एपीएस दोनों को जोड़ दोगे तो वन आएगा। फिर कंजम्पशन का एमपीसी प्लस सेविंग का एमपीएस दोनों को जोड़ दोगे तो भी वन आएगा। आप अभी तक ये क्लास देख रहे हो तो आप जान चुके होंगे कि मैं जो आइटम आपको पढ़ा रहा हूं आपके सिलेबस के हिसाब से काम में भी आएगी। अब एग्जाम ओरिएंटेड बातें भी हो रही है, लेकिन कभी भी पहले किसी टीचर से पढ़ा हो तो शायद टीचर उस अंदरूनी बातों को नहीं बताते जो आपके काम की है। अभी तो और आगे आनी है, डर क्यों रहे हो, ठीक है। <clears throat> चलो जी, अब देखो दोस्तों, <clears throat> ये चीज मैं बता चुका। अब मैं आपको इस चैप्टर में डायग्राम के बारे में बताऊंगा। इस चैप्टर में जितने भी डायग्राम आप बनाओगे, ध्यान रखना एक चीज, जो जिसका भी डायग्राम बनाओगे उसका नाम लिखोगे वाई एक्सिस पे, और एक्स एक्सिस पे हमेशा लिखोगे इनकम एंड आउटपुट या फिर सिर्फ इनकम। अगर इनकम भी नहीं लिखना तो वाई लिख देना, क्योंकि इनकम को वाई से डिनोट करते हैं। कोई भी डायग्राम बनाओगे तब ऐसा करना है। मैं पहले कंजम्पशन के पीछे पढ़ूंगा, फिर सेविंग के पीछे पढ़ूंगा, मतलब पहले कंजम्पशन समझाऊंगा फिर सेविंग समझाऊंगा। ओके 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 यार, मजे से पढ़ना चाहिए हमेशा, ठीक है। एक तो मैं बताता हूं, मेरी स्टूडेंट से ना इस लेवल की बॉन्डिंग हो जाती है कि बस फिर पूरे, मैं कह रहा पूरे इंडिया में इस लेवल के चर्चे भी होने लगे कि हाँ लव सर उनके स्टूडेंट हमेशा आगे बढ़ने के लिए तैयार रहते हैं। और भाई मेरे को तो मजा आता है जब आप लोग खुश हो जाते हो। अगर आप खुश हो, आपको समझ में आ रहा है, तो एक बार कमेंट सेक्शन में अपनी खुशी प्रकट कर देना। और अगर लगता है कि आपको कि कुछ और चीज की भी जरूरत है, आपको कोई और टॉपिक की भी जरूरत है, तो आप मुझे सजेस्ट कर सकते हो कि अगली वीडियो कौन से टॉपिक के ऊपर बनाऊं, वो भी कमेंट सेक्शन में बता देना। सारी सलाह welcome है। ओके चलो जी आगे बढ़ते हैं। मैं डायग्राम बनाने सिखा रहा हूं दोस्तों, अब आपको आपके काम आने वाले हैं बहुत भयंकर रूप से, ठीक है। पहले कंजम्पशन के डायग्राम बनेंगे। देखो जी, कंजम्पशन हमारा दो तरीके का होता है, एक होता है ऑटोनॉमस कंजम्पशन और एक होता है इंड्यूस्ड कंजम्पशन। होता है जी, ठीक है जी। पहले ऑटोनॉमस कंजम्पशन का डायग्राम यहां बना दूं, फिर इंड्यूस्ड कंजम्पशन का डायग्राम यहां बना दूंगा।
जब भी डायग्राम बनाऊंगा वाई एक्स, एक्स एक्सिस पे लिखूंगा इनकम, वाई का मतलब इनकम होता है, और जिसका डायग्राम बना रहा हूं कंजम्पशन का डायग्राम बना रहा हूं तो वाई एक्सिस पे कंजम्पशन ही चलेगा। देखो जी दोस्तों, ऑटोनोमस कंजम्पशन का डायग्राम होता है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, मैं इसको सी बार लिखता हूं। ये एक ऐसा कंजम्पशन है जिसका इनकम से कोई रिलेशन नहीं है, तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस बनेगा। इसका मतलब ये जस्टिफाई कर देता हूं आपको यहां पर, फिर मिटा भी दूंगा। अगर ये कंजम्पशन है ना तो इसका मतलब ये है कि आपकी इनकम जीरो है तब भी ये कुछ ना कुछ अमाउंट है, आपकी इनकम बढ़ रही है तब भी ये अमाउंट उतना ही रहेगा, समझे? इनकम बढ़ेगी तब भी ऑटोनोमस कंजम्पशन, यानी मान लो आज आपकी इनकम जीरो है और आपने पचास रुपए का कंजम्पशन कर लिया, फिर जिंदगी में कभी आपकी इनकम पांच करोड़ रुपए हुई और आपने कंजम्पशन भी पांच करोड़ का कर लिया, लेकिन तब भी तो बोलोगे ना जब मेरी इनकम जीरो थी तब मेरा कंजम्पशन पचास था, है ना। ये तो जिंदगी भर सच सामने रहेगा, जीरो इनकम पर आपका कंजम्पशन पचास था, तो ये ऑटोनोमस कंजम्पशन है, एक बार हो गया तो हमेशा ये line parallel to X axis जाएगी, ठीक है। और <clears throat> induced consumption positively sloped line होगी जो <clears throat> ओरिजिन से निकलेगी, ठीक है। इंड्यूस्ड को हम डिनोट करते हैं एमपीसी मल्टीप्लाइड बाय वाई से, इतना बड़ा। कैसे? ये क्या बोलता है जी? ये बोलता है बाबू मान लो इसका कोई भी पॉइंट है, इस पे कंजम्पशन इतना है, इनकम इतनी है, अगर इनकम बढ़ गई तो कंजम्पशन भी बढ़ जाएगा, इनकम बढ़ी कंजम्पशन बढ़ गया, ये बताता है। और इनकम बढ़ेगी और कंजम्पशन बढ़ जाएगा, ये लाइन आगे निकलती रहेगी तो, ठीक है, ओके रिपोर्ट है। लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन आया कि कंजम्पशन कर्व बनाओ, तो ये तो कंजम्पशन कर्व नहीं है, ये ऑटोनोमस कंजम्पशन कर्व है, ये इंड्यूस्ड कंजम्पशन कर्व है। लेकिन जो दोस्तों आपके आगे काम में आएगा ना, वो सिर्फ कंजम्पशन कर्व आएगा। कंजम्पशन कर्व इन दोनों का टोटल होता है। कैसे बनता है कंजम्पशन कर्व, ये देखो जी, मान लो ये ऑटोनोमस कंजम्पशन है सी बार, ये इंड्यूस्ड कंजम्पशन है, इन दोनों को जोड़कर आएगा असली कंजम्पशन कर्व। सफेद रंग से बनाऊंगा, यहां से स्टार्ट करेंगे, इसके पैरेलल ले जाओ, ये कंजम्पशन कर्व है जो कि टोटल है ऑटोनोमस प्लस इंड्यूस्ड। इंड्यूस्ड को एमपीसी मल्टीप्लाइड बाय वाई से डिनोट करते हैं ना, लिख दिया। तो क्या आपको बार बार ऐसा बनाना पड़ेगा? नहीं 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 बाबू, बार बार ऐसा नहीं बनाना पड़ेगा। जब जब आगे काम आएगा आपको कंजम्पशन कर्व सिर्फ और सिर्फ ऐसा बनाना पड़ेगा। ये बन गया जी कंजम्पशन, सामने इक्वेशन भी लिख देना, C bar is equal to M, ये पूरी इक्वेशन, यानी ऐसा बना देना जैसे बना रखा है ना सफेद वाला, सिंगल बनाना, सिंगल लाइन, यही काम किया आपके, यही काम किया। <clears throat> ठीक है जी, कंजम्पशन कर्व क्लियर हो गया। इसी के साथ साथ एक बात और देख लो, हम्म, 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 चलो जी, पेपर में क्वेश्चन आ सकता है भैया ऑटोनोमस कंजम्पशन और इंड्यूस्ड कंजम्पशन में डिफरेंस बताओ, या ऑटोनॉमस सेविंग और इंड्यूस्ड सेविंग में डिफरेंस बताओ। पॉइंट नंबर वन बनेगा मीनिंग का, मैंने करा रखा है आपको। पॉइंट नंबर टू बनेगा कर्व का, इसका कर्व होता है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, इसका कर्व होता है पॉजिटिवली स्लोप्ड लाइन है स्टार्टिंग फ्रॉम द ओरिजिन, ठीक है। तीसरा, ये कभी जीरो नहीं हो सकता, इनकम जीरो है तब भी तुम जिंदा रहने के लिए कुछ ना कुछ खाओगे। हाँ, ये इनकम जीरो होगी तब ये वाला कंजम्पशन भी जीरो हो जाएगा, ये वाला कंजम्पशन इंड्यूस्ड वाला, ठीक है। <clears throat> तो तीन डिफरेंस बड़ी आसानी से बन रहे हैं, मैं ज्यादा अंदर नहीं लेके जाऊंगा आपको, इतने में ही आपका काम हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही ऑटोनॉमस सेविंग और इंड्यूस्ड सेविंग में डिफरेंस आएंगे, तो मीनिंग कर्व और वो नेगेटिव होती है ऑटोनॉमस सेविंग, और इंड्यूस्ड सेविंग नेगेटिव नहीं होती, ठीक है, इतनी बात जान लेना। चलो जी आगे बढ़ते हैं, सेविंग के कर्व देखते हैं दोस्तों। देखो जी, ऑटोनॉमस सेविंग का कर्व पहले बनाऊंगा, बहुत स्मार्ट वाली बात है। ऑटोनॉमस सेविंग नेगेटिव होती है तो उसका कर्व नेगेटिव साइड से जीरो के नीचे निकलेगा। फिर इंड्यूस सेविंग का कर्व बनाऊंगा, ओरिजिन से निकलेगा। और प्रॉपर सेविंग का कर्व अगर बनाना है तो ध्यान देना, सबसे पहले इंड्यूस सेविंग, फिर ये autonomous saving minus S bar, और ये इंड्यूस सेविंग। अब इन दोनों को जोड़ दो। जोड़ने के लिए जहां पर पैरेलल वाला कर्व है उस वाले पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। मैंने पहले भी ऐसा किया था, देखो जो पैरेलल वाला कर्व प्लस में था, ऊपर था, यहां से स्टार्ट किया। इस बार पैरेलल वाला कर्व नीचे, यहां से स्टार्ट करेंगे, इसके पैरेलल ले जाएंगे। ये आपका सेविंग कर्व हो जाएगा minus S bar plus M P S into Y, इसकी इक्वेशन भी लिख देना। लेकिन क्या आप मुझे बताओ, पेपर में अगर कभी सेविंग कर्व बनाना आया तो ये ऐसा बनाना पड़ेगा आपको? नहीं नहीं, अगर सेविंग कर्व बनाना आया तो आप ऐसा बनाना। ये तो कैसे बना है मैंने अंदर तक की बात आपको बता दी। आपको कभी भी सेविंग कर्व बनाना है दोस्तों तो ऐसा सेविंग कर्व बनाना, बस कहानी खत्म हो गया। सेविंग कर्व का जो ये वाला पॉइंट है ना, ये वाला, मतलब जहां से नेगेटिव स्टार्ट हुआ ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट बताता है कि आपने इतना रुपया उधार लिया था, ऑटोनॉमस कंजम्पशन। चलो जी, कुल मिला के दो बातें आपको कवर अप होती है। जब जब आगे आपसे पूछा जाएगा तो कंजम्पशन कर्व ऐसा होता है, और बाबू सेविंग कर्व बनाओगे तो सेविंग कर्व नेगेटिव साइड से निकलेगा, सेविंग कर्व ऐसा होता है, कहानी खत्म। अब एक सच्ची बात और सुन लो, जब आपकी इनकम जीरो है, आपने पचास रुपए का खाना खा लिया तो इसको ऑटोनॉमस कंजम्पशन बोलेंगे। और दोस्तों यही पचास रुपए हम बोलेंगे हमें देने हैं भविष्य में, तो ये माइनस पचास रुपया हमारी ऑटोनॉमस सेविंग भी हो जाएगी। तो मैं कहता हूं ये वाला अमाउंट यहां से लेके यहां तक का जो होता है ये ऑटोनॉमस सेविंग है, और ये हमेशा इस वाले अमाउंट के इक्वल होता है। अगर यहां पचास लिखा है प्लस में तो यहां माइनस में पचास है, आप इस बात को ध्यान रखना। देखो मैं बताता हूं, अगर कंजम्पशन लिखा है 100 प्लस 0.8 वाई, तो ये तो ऑटोनोमस कंजम्पशन है ना, और ये एमपीसी है जैसे कि मैंने बताया था। तो सेविंग आप अपने आप लिख सकते हो, ये 100 है ऑटोनोमस कंजम्पशन, तो सेविंग माइनस हंड्रेड होगी। और अगर एमपीसी 0.8 है तो आपको पता है एमपीसी प्लस एमपीएस 1 होता है ना, और हम सेविंग फंक्शन में यहाँ एमपीएस लिखते हैं, तो 1 में से एमपीएस निकालनी है आपको, तो 1 में से एमपीसी जो कि कितनी है 0.8 माइनस कर दो, 0.2 आएगा, इधर 0.2 लिख दो और वाई लिख दो। ये एक कंजम्पशन फंक्शन आपको गिवन हो तो उससे सेविंग फंक्शन आसानी से बना सकते हो। यार जिन बच्चों को समझ नहीं आया वो अभी न्यूमेरिकल एबिलिटी को स्टॉप करो, आप जो बता रहा हूं उस चीज पे ध्यान दो। मैंने अभी तक आपको कंजम्पशन और सेविंग की पूरी व्याख्या दे दी है। अब इन्वेस्टमेंट पे आ जाएंगे दोस्तों। इन्वेस्टमेंट को हम आई से डिनोट करते हैं। इन्वेस्टमेंट भी हमारे पास दो होती है, एक होती है ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट और एक होती है इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट। अब जितने भी तुम कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो ना, ऑटोनोमस और इंड्यूस्ड, ऑटोनोमस वो सब चीजें होती हैं जिसका इनकम से कोई रिलेशन नहीं होता। जब आपकी इनकम जीरो हो तब आप जो भी अमाउंट इन्वेस्ट करोगे उसको बोलेंगे ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट। अब बच्चा बोलेगा सर इनकम जीरो है, समझ में आ गया कि कुछ ना कुछ खाने के लिए ऑटोनोमस कंजम्पशन करना पड़ेगा। ये भी समझ में आ गया कि वो पैसा उधार लिया था जब इनकम जीरो थी, उसको हम ऑटोनोमस सेविंग बोल देंगे। लेकिन कौन है जो इनकम जीरो होगी तो इन्वेस्टमेंट भी करेगा? बाबू हमारा देश, ये मैक्रो इकोनॉमिक्स में देश के लेवल का चैप्टर है। जब देश में नेशनल इनकम भी जीरो होगी ना, ये वाई को नेशनल इनकम बोलेंगे, ये जीरो होगी ना, तब भी देश की सरकार कहीं ना कहीं से लोन पर उठाकर लाएगी पैसा, और देश के अंदर सड़कें, हॉस्पिटल, स्कूल, इनका काम कभी नहीं रुकता, कभी नहीं रुकता। तो जीरो लेवल ऑफ इनकम पे भी इन्वेस्टमेंट की जाती है। हाँ, इस इन्वेस्टमेंट का मेन पर्पस प्रॉफिट कमाना नहीं होता, इस इन्वेस्टमेंट का मेन पर्पस बाबू सोशल वेलफेयर होता है। और जनरली इस इन्वेस्टमेंट को करता कौन है? प्राइवेट कंपनियां नहीं करती, इसको बेसिकली गवर्नमेंट सेक्टर ही करता है। और ये इन्वेस्टमेंट कौन सी है? इंड्यूस्ड वाली सारी वही चीजें होती है ना, इनकम के बढ़ने पे जो इन्वेस्टमेंट बढ़ जाए वो इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट है, इनकम के कम होने पे जो इन्वेस्टमेंट कम हो जाए वो इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट है। ये प्राइवेट सेक्टर प्रॉफिट कमा रहे हैं भैया, जब मेरा इनकम बढ़ रहा है और मैं इन्वेस्टमेंट बढ़ा रहा हूं तो प्रॉफिट कमाने के लिए कर रहा हूं, प्रॉफिट मोटिव के लिए ये होती है। और कौन करता है इसको जनरली? इसको जनरली फर्म सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर करता है। करती तो सरकारी सेक्टर भी है लेकिन जनरली ये करता है। तो ऑटोनोमस और इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट में पेपर में क्वेश्चन आ सकता है, डिफरेंस बताओ। तो autonomous investment is the investment which is not related with level of income, income से रिश्ता ही नहीं है जब इनकम जीरो है तो। तो it is the investment which is positively related with level of income. आगे it is done for social welfare purpose, It is done for profit motive, generally it is done by the government sector या फिर पब्लिक सेक्टर, कुछ भी कह लो, and generally it is done by the private sector generally, ठीक है। इनका कर्व देख लो, ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट का कोई रिलेशन नहीं है इनकम से, तो ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट को आई बार से डिनोट करेंगे, और इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट को हम वही इनकम से पॉजिटिव रिलेशन है तो ऐसे लेकर जाएंगे, ठीक है जी। दोस्तों इसके बारे में एक ऐसी लाइन है जो अभी आपको बताऊंगा, आपके दिमाग के बिल्कुल सारे कॉन्सेप्ट खुलने स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन बुक में कहीं लिखी नहीं हुई, आप उठा के देख लेना, और जब तक उस लाइन को सुनोगे नहीं आपके कॉन्सेप्ट क्लियर भी नहीं होंगे, ध्यान रखना, ठीक है। <clears throat> लेकिन इसको बताने से पहले मैं थोड़ी देर इस पर शांत रहूंगा, अभी आऊंगा थोड़ी देर बाद, आप मेरी बात सुनोगे। देखो जी, <clears throat> देश का टोटल खर्चा, देश का, हमारे देश में कितना रुपया खर्च किया जाता है उसको टोटल एक्सपेंडिचर बोलते हैं। और दोस्तों टोटल को हम बोलते हैं एग्रीगेट, एग्रीगेट एक्सपेंडिचर। देश में जितना पैसा खर्च किया जाता है उतनी ही तो डिमांड हुई है। मतलब अगर देश में 500 रुपए खर्च हुए हैं तो 500 रुपए की डिमांड हुई थी तभी तो खर्च हुए हैं ना। तो दोस्तों जो एग्रीगेट एक्सपेंडिचर है इसको शॉर्ट में आप ए ई बोल लो, इसी को हम बोलते हैं देश की टोटल डिमांड, एग्रीगेट डिमांड। यानी सर क्या इतनी आसानी से आपने बोल दिया, डिफाइन तो करो। देखो दोस्तों एडी यहां से तुम्हारी बुक में चैप्टर शुरू किया एक्चुअली, और फिर इसके अंदर की बातें खोली हुई हैं। हमने पहले अंदर की बात खोल ली, फिर हम इस पे आए हैं। एग्रीगेट का मतलब होता है बेसिकली टोटलिटी। देश के अंदर टोटल डिमांड कितनी है। टोटल डिमांड किस चीज की भाई? देश के अंदर जो भी सामान बनाया जाता है, बनाने की बात नहीं कर रहा, जितना भी सामान खरीदा जाता है, अपने आप को बायर मान के चलो, सामान खरीदने वाला, जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज देश में लोगों ने खरीदी है। मान लो देश में दो ही लोग, चार लोग रहते हैं, देश में चार लोग रहते हैं, एक जनता जिसको हम बोलते हैं हाउस होल्ड सेक्टर, ठीक है, पहला बंदा वो है जनता। दूसरा मान लो देश में कंपनी भी है बहुत सारी, तीसरा मान लो देश में सरकार भी है, चौथा मान लो देश के अंदर फॉरेनर्स भी हैं। इन चारों के अलावा देश में कोई रहता है? नहीं रहता। तो मान लो जनता ने पैसा खर्चा दस रुपया, फर्म ने पैसा खर्चा दस रुपया, सरकार ने पैसा खर्चा दस रुपया और फॉरेनर्स ने पैसा खर्चा दस रुपया, देश के अंदर टोटल खर्चा चालीस का हुआ। इस टोटल खर्चे को बोलते हैं एग्रीगेट डिमांड या फिर एग्रीगेट एक्सपेंडिचर। देश का टोटल खर्चा, जनता का खर्चा, मतलब हम सब पब्लिक का खर्चा।
ठीक है, इन सबको टोटल कर दो, आपके पास एग्रीगेट डिमांड आ जाएगा। तो एग्रीगेट डिमांड की डेफिनेशन क्या होती है बाबू? एग्रीगेट डिमांड की डेफिनेशन बताओ पहले। तो देखो जी, एग्रीगेट डिमांड के बारे में बोलोगे तो एक देश में सभी लोगों के द्वारा जितना भी सामान खरीदा जाता है उसकी वैल्यू को बोलते हैं एग्रीगेट डिमांड। मतलब जितना जितना पैसा सबने खर्चा है उसको टोटल कर दो। सिंपल, आसान भाषा में बताओ जी, आसान भाषा में बाबू, आसान भाषा में ले लो। देखो, aggregate demand is sum total of the value of demand, किस चीज की? Of all goods and services. देश के अंदर जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनकी डिमांड किनके द्वारा की गई है? बाय ऑल द बायर्स, सभी बायर्स के द्वारा, at a particular during a given time period या given period of time, given period of time. और इसको हम कैलकुलेट कैसे करते हैं एग्रीगेट डिमांड को? एग्रीगेट डिमांड को कैलकुलेट करते हैं, ये प्राइवेट सेक्टर का खर्चा यानी जनता, ये फर्म का खर्चा जिसको इन्वेस्टमेंट बोला है, ये सरकार का खर्चा जिसको जी बोल दिया गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, पूरा नाम तो गवर्नमेंट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है, और फॉरेनर्स का खर्चा है नेट एक्सपोर्ट। धीरे धीरे इसकी बात करूंगा एक एक करके, आप सिर्फ इतनी बात सुन लो। पेपर में छह नंबर का क्वेश्चन आ सकता है कि एग्रीगेट डिमांड के कंपोनेंट्स एक्सप्लेन कर दो, यानी इन चारों को। खर्चा क्या होता है? खर्चा मतलब सामान खरीदना। कोई बोलेगा प्राइवेट सेक्टर का खर्चा क्या होता है, तो इसका मतलब प्राइवेट सेक्टर के द्वारा गुड्स एंड सर्विसेज खरीदना। चलो चारों एक्सप्लेन करता हूं आपके लिए, ठीक है। इन्वेस्टमेंट बड़ा स्पेशल है, उसको भी एक्सप्लेन करूंगा। देखो जी, क्वेश्चन छह नंबर का बना बनाया है आपके लिए। Explain the components of aggregate demand. और नेशनल इनकम में इसको ही जीडीपी एमपी बोलते थे अगर आपको ध्यान हो तो, फिर या फिर एग्रीगेट एक्सपेंडिचर, तीनों में से कुछ भी आ जाए क्वेश्चन, इसके एडी के कंपोनेंट एक्सप्लेन करो या एग्रीगेट एक्सपेंडिचर के कंपोनेंट एक्सप्लेन करो या जीडीपी एमपी के कंपोनेंट एक्सप्लेन करो। तो इनके चार ही कंपोनेंट होते हैं, एक होता है सी, एक आई, और आगे अगले पेज पे लिखा है जी, और ये नेट एक्सपोर्ट को एनएक्स बोल देते हैं। बाबू अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन देखनी है ना पूरी प्रॉपर, तो ये सारे के सारे आपको नोट्स मिल जाएंगे Commerce Wallah के Telegram चैनल पे, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहां से ये नोट्स डाउनलोड भी कर सकते हो, पीडीएफ की फॉर्म में आपके काम आ जाएंगे, ठीक है। जैसे कि लिखा है प्राइवेट एक्सपेंडिचर क्या है, पूरा नाम तो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर है। It refers to the purchase of goods and services by the household sector and non profit institutions.
यानी जो प्रॉफिट कमाने वाली इंस्टीट्यूशन नहीं है उसको भी हम प्राइवेट सेक्टर में डालते हैं, ठीक है। For example purchase of milk, purchase of furniture, तुम जो भी सामान खरीद रहे हो सारा खर्चा। और यहां माना गया जो फर्म सामान खरीदती है उसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। इन्वेस्टमेंट के हमारे पास चार टाइप होते हैं, चार कंपोनेंट होते हैं, टाइप नहीं कंपोनेंट। जैसे कि एक इन्वेंट्री इन्वेस्टमेंट, इसको चेंज इन स्टॉक बोलते हैं, नेशनल इनकम में पढ़ा होगा, closing stock minus opening stock इसका फॉर्मूला होता है। इन्वेंट्री पे जो पैसा लगाया है, ठीक है। उसके अलावा रेजिडेंशियल इन्वेस्टमेंट, घर वगैरह बनाने पे सरकार जो इन्वेस्टमेंट करती है उसको गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। और चौथे नंबर का लिखा नहीं है इसमें, लिखा है, आप डाउनलोड करोगे तो मिल जाएगा। आ, <clears throat> इसको बोलते हैं बिजनेस इन्वेस्टमेंट। ये बिजनेस इन्वेस्टमेंट यहाँ लिखा होगा, यहाँ दिख नहीं रहा आपको, लेकिन जब आप इसको डाउनलोड करोगे तो मिल जाएगा। खैर ये सेपरेट बात है, इस पर इतना दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। ये सरकार का खर्चा और ये नेट एक्सपोर्ट। बच्चा समझेगा सर ये ठीक है, नेट एक्सपोर्ट का हमने फॉर्मूला भी सुना है। हाँ जी, नेट एक्सपोर्ट का फॉर्मूला होता है, ये होता है जी एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट। एक्सपोर्ट को मैंने एक्स बोला, इंपोर्ट को मैंने एम बोला। इस पर इतना मत ध्यान दो, आप मेरी बात आप प्रॉपर तरीके से सुनो, आपके पेपर की काम की चीज़ क्या है दोस्तों। एग्रीगेट डिमांड का वैसे फॉर्मूला ये होता है, प्राइवेट सेक्टर का खर्चा, इन्वेस्टमेंट, सरकार का खर्चा, नेट एक्सपोर्ट। लेकिन हम ये क्वेश्चन पढ़ने के बाद, सिर्फ ये क्वेश्चन पढ़ने के बाद कि एग्रीगेट डिमांड के चार कॉन्सेप्ट होते हैं, इसके बाद हम इसको नहीं पढ़ते। अपने कोर्स में एग्रीगेट डिमांड सिर्फ दो सेक्टर में है, तो एग्रीगेट डिमांड का फॉर्मूला कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट होता है। कब? सिर्फ और सिर्फ अंडर टू सेक्टर इकोनॉमी। मतलब क्या बोल रहे हो सर, यहां से दिमाग में ना चीजें घुस नहीं रही हैं, यही तुम्हें बताना है। देखो एक देश की इकोनॉमी के अंदर चार सेक्टर होते हैं, नेशनल इनकम में पढ़ा होगा I hope. एक होता है हाउस होल्ड सेक्टर, एक फर्म सेक्टर, एक गवर्नमेंट सेक्टर और एक फॉरेन सेक्टर। तो गवर्नमेंट और फॉरेन सेक्टर को हटा दो, कितने सेक्टर बचे? दो सेक्टर बचे। जब एक देश में दो ही सेक्टर हैं, यानी हाउस होल्ड और फर्म, तो इन दोनों के खर्चे को टोटल कर दोगे तो एग्रीगेट डिमांड आ जाएगी। तो बस वही वाला पढ़ रहे हैं, अजम्पशन पे आधारित है। तुम बोलोगे सर सारा पढ़ना चाहिए ना, सारा पढ़ोगे आगे की क्लासेस में, कॉलेज भी तो करना है, सीए की तैयारी करोगे तो CA Foundation में पढ़ लोगे, और बहुत सारे कोर्सेज जब करोगे बारहवीं के बाद वहां पढ़ना पड़ेगा। चलो जी, aggregate demand consumption plus investment होती है, दो सेक्टर का खर्चा, ये हाउस होल्ड का, ये फर्म का खर्चा, है ना। अब इसके बारे में सुनो भाई, इसको हमने अज्यूम किया हुआ है कि ये सिर्फ और सिर्फ ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट है। असलियत में ये इन्वेस्टमेंट होती है, लेकिन हमने अपने कोर्स की मजबूरी के कारण इसको मान रखा है ये ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट है। बार बार इसको ऑटोनोमस माना है। यानी मैंने जब आपको पढ़ाया था इन्वेस्टमेंट दो तरीके की होती है, ये एक ऑटोनोमस एक इंड्यूस्ड। ये तो तुम्हारे कोर्स में है कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस आ सकता है, लेकिन इस डिफरेंस को पढ़ते ही किसी किताब में बात नहीं लिखी, आपको समझना है जो मैं बता रहा हूं। आगे जब जब इन्वेस्टमेंट यूज किया जाएगा उसका मतलब सिर्फ और सिर्फ ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट होगा। इसको तो भूल जाना, इसके बाद इतना पढ़ो, आगे इसका कोई इस्तेमाल नहीं है। तो इसलिए मैंने इन्वेस्टमेंट का दोनों का क्लब करके कर्व नहीं कराया, आपको मर्ज करके सिर्फ एक अकेला कर्व करा दिया, इन्वेस्टमेंट का फंक्शन भी नहीं कराया, समझ गए? जैसे कंजम्पशन फंक्शन सेविंग फंक्शन में टाइप कराई है ना, इन्वेस्टमेंट में नहीं कराया। तो जब जब आपको बोले कि इन्वेस्टमेंट का कर्व कैसा होता है तो आप दोनों नहीं बनाओगे, आपसे इसका ही मतलब है। ये कोर्स की लिमिटेशन मान लो, कुछ भी मान लो, जब जब तुम इन्वेस्टमेंट पढ़ोगे तो इस इन्वेस्टमेंट का कर्व हमेशा पैरेलल टू एक्स एक्सिस रहेगा, क्योंकि हमने इसको अज्यूम किया हुआ है यही आगे। कंजम्पशन कर्व वैसा ही रहेगा जैसा हमने टोटल पढ़ा था, ये कंजम्पशन है, समझे? तो एग्रीगेट डिमांड का कर्व आपके सामने आ रहा है। देखो जी, एग्रीगेट डिमांड क्या होगा? एग्रीगेट डिमांड होगा कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट भी ऑटोनोमस। कंजम्पशन का कर्व कैसा है? ऐसा होता है जी। इन्वेस्टमेंट का curve parallel to X axis होता है जी। दोनों को ऐड कर दो, ये इन्वेस्टमेंट का कर्व और कहीं से भी कंजम्पशन निकाल दो, मान लो यहां से निकाल दिया, तो भाई अब दिमाग लगाना पड़ेगा। मान लो इन्वेस्टमेंट के सामने लिखा हुआ है दस, इधर लिखा हुआ है छह, तो कंजम्पशन छह और दस सोलह, यहां से सोलह तक लेकर जाओ, मान लो ये है, इसके पैरेलल ले जाओ, ये एग्रीगेट डिमांड हो गया, ये कंजम्पशन प्लस इन्वेस्टमेंट हो गया, ये कंजम्पशन था, ये इन्वेस्टमेंट। तो एग्रीगेट डिमांड कर्व भी कंजम्पशन कर्व की तरह दिखाई देता है, लेकिन कंजम्पशन कर्व नहीं होता, कंजम्पशन कर्व से ऊपर होता है। जब जब एग्रीगेट डिमांड कर्व आए तो एग्रीगेट डिमांड कर्व आपको ऐसा बनाना है और लिखना है बार बार सी प्लस आई, यहां काम पैंतीस होता है, ठीक है जी। आगे चलो जी, एग्रीगेट डिमांड हो गया। अब तुम्हें पढ़ना है एग्रीगेट सप्लाई। एग्रीगेट सप्लाई को एएस बोलते हैं। एग्रीगेट सप्लाई एक देश में जितना भी सामान बेचने की कोशिश की जाती है, यानी जितना भी सामान सप्लाई किया जाता है, जितना भी सामान, सारी ऑल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू कौन सप्लाई करता है? सेलर्स। तो देश के सभी सेलर्स के द्वारा सभी गुड्स की सप्लाई की जो वैल्यू आएगी उसको एग्रीगेट सप्लाई बोलते हैं। तो क्या लिखूं? Aggregate supply is sum total of value of all goods and services supplied by all the sellers in an economy during a period of time.
ये सप्लाई है जी। अब हमने अपनी सप्लाई को अज्यूम कर रखा है कि एग्रीगेट सप्लाई देश में टोटल आउटपुट के बराबर होती है। ये आउटपुट, वाई का मतलब इनकम है, मानते हो आप? इनकम का मतलब ही आउटपुट है, ये भी मानते हो आप? नहीं मानते तो सुन लो। देखो जी, यहां से क्लैरिटी आती है असली इकोनॉमिक्स की, जो किताबों से नहीं मिलती, टीचर के बताने से ही मिलती है। आप समझना। देखो, मान लो एक देश में सौ रुपए का आउटपुट है, सौ रुपए का प्रोडक्शन किया है, तो हम ये मान के चल लेते हैं कि सौ रुपए की ही इनकम होगी। तो इनकम और आउटपुट एक दूसरे के बराबर होते हैं। आप कैसे मान के चल लोगे भैया सौ का प्रोडक्शन हुआ तो सौ की इनकम होगी? मान लो सौ रुपए का प्रोडक्शन हुआ है, आउटपुट है सौ का, और सौ रुपए का सामान नहीं बिका तो फिर क्या होगा? तो बाबू देखो, मान लो सौ का प्रोडक्शन है, उसका सामान नब्बे का बिका है, दस का नहीं बिका, ये मान लेते हैं। तो जो नहीं बिका ना, हम ये अज्यूम करके चलते हैं कि ये सेलर ने खुद खरीद लिया, यानी जो प्रोड्यूसर है, जो सामान बना रहा है, हम ये मान लेते हैं कि बचा हुआ सामान उसने खुद खरीद लिया, तो देश में जितना सामान बनाया गया था वो सारा बिक जाता है, ये मान लेते हैं, क्योंकि जो बच गया उसको वो कूड़े में जलाए, कबाड़ में फेंके, कुछ भी करे, उसके पास ही है ना, वही इस्तेमाल कर रहा है, जैसे मर्जी करे, खराब इस्तेमाल करे, अच्छा इस्तेमाल करे। तो देश में जो आउटपुट होता है उतनी इनकम होती है, और दोनों को वाई से डिनोट किया जाता है। और देश में एग्रीगेट सप्लाई मतलब देश का टोटल आउटपुट, यानी जितना सामान बनाया गया है, प्रोडक्शन, टोटल प्रोडक्शन, और वही तो सेलर सप्लाई करने के लिए रेडी होंगे, वहीं से डेफिनेशन बनी है। तो एग्रीगेट सप्लाई और इनकम एक दूसरे के बराबर हैं, और इनका कर्व है ना एक्चुअली डिराइव नहीं कर रखा भाई, ध्यान रखना, ये अज्यूम कर रखा है, इनका कर्व अज्यूम कर रखा है ओरिजिन से निकलने वाली लाइन वाई, और वो भी 45 डिग्री की। ये एग्रीगेट सप्लाई कर्व मान के चल लो या वाई इनकम लाइन मान के चल लो। अब तुम बोलोगे सर ये क्या 45 डिग्री बनाना है? नहीं नहीं, आप अपने हिसाब से बना देना, एग्जैक्टली डी स्केल लेकर इसको मैच करके नहीं बनाना। ये एग्रीगेट सप्लाई कर्व है, बस इतना दिमाग में बसा लो और कहानी खत्म। ठीक है जी, आगे चलते हैं। देखो दोस्तों, अब इकोनॉमिक्स में इस चैप्टर में चाहे मैंने आपको कराया हो कंजम्पशन, चाहे सेविंग, चाहे इन्वेस्टमेंट, फिर एग्रीगेट डिमांड जिसका फॉर्मूला आपको सी प्लस आई ध्यान रखना है आगे, फिर एग्रीगेट सप्लाई कराया है जो कि इनकम के बराबर होता है। एक दो तीन चार पांच, ये पांच कॉन्सेप्ट कराए हैं, कराए हैं जी, ठीक है जी। हर एक कॉन्सेप्ट को दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। कहते हैं कुछ होते हैं एक्स एंटे कॉन्सेप्ट कुछ होते हैं एक्स पोस्ट कॉन्सेप्ट, यानी जितने भी कॉन्सेप्ट है उसकी दो वैरायटी होती हैं, एक्स एंटे और एक्स पोस्ट। एक्स एंटे वो नहीं है ये आ अंटे अमलापुरम, आ अंटे आहापुरम, वो एंटे नहीं है ये। एक्स एंटे एक्स पोस्ट ये ग्रीक वर्ड है, ग्रीस देश से लिए गए हैं। तो यहां पर एक्स एंटे का मतलब होता है एक्सपेक्टेड, कुछ भी उम्मीद कर रहे हो तो उसका मतलब एक्स एंटे है, या फिर इसको बोलो डिजायर्ड, या इसको बोल सकते हो आप इंटेंडेड। इन सभी शब्दों के मतलब सेम है भाई, टेंशन मत लो। इसको तुम बोल सकते हो प्लान्ड। अब देखो, मान लो मैं बात कर रहा हूं एग्रीगेट डिमांड की, उसकी डेफिनेशन तुम्हें आती है, लेकिन मैं बोलूं एक्स एंटे एग्रीगेट डिमांड क्या होती है, तो मैं डिफाइन करूंगा जितनी डिमांड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो एक्स एंटे एग्रीगेट डिमांड है। भाई इकोनॉमिक्स है, कुछ तो अज्यूम करो, मतलब अज्यूम कर रहा हूं, कुछ तो उम्मीद करोगे कि आने वाले साल में कितनी डिमांड होगी, डेटा के हिसाब से करो चाहे जैसे मर्जी करो, प्रोसेस जो भी हो, उम्मीद की जाती है। तो जितनी आप उम्मीद कर रहे हो उस वैल्यू को बोलते हैं एक्सपेक्टेड डिमांड या फिर एक्सेंटे डिमांड। तो मैं डेफिनेशन कैसे दूं, ex ante aggregate demand desired level of aggregate demand है एक इकोनॉमी के अंदर। ओके, फिर बाबू एक्स पोस्ट को कैसे डिफाइन करोगे? ये एक्स पोस्ट ये बाद में करूंगा, तुम्हारे मन में आ रहा होगा सर एक्स एंटे कंजम्पशन को डिफाइन करो। तो जिस भी चीज से पहले एक्स एंटे लग जाए सब चीजों की डेफिनेशन सेम तरीके से चलेगी, जो भी हमने डिजायर किया है वो वाली बात। कैसे सर, कैसे कैसे कैसे, सबकी डेफिनेशन सेम है भाई। देखो ex ante AD refers to the desired level of AD in an economy, ex ante AS refers to the desired level of AS in an economy, ex ante savings refers to the desired level of savings in an economy, ex ante investment refers to the desired level of investment in an economy. आपसे पूछूं what is ex ante consumption, तो आप बोल दोगे it refers to the desired level of consumption in an economy. Desired लिख लो, प्लान्ड लिख लो, कुछ भी लिख लो। एक्स एंटे और प्लान्ड, यानी कभी कभी बोलता है प्लान्ड सेविंग क्या होता है या फिर एक्स एंटे सेविंग क्या होता है, मतलब एक ही है। लेकिन जब दोस्तों आपसे बोले एक्स पोस्ट, एक्स पोस्ट का मतलब होता है एक्चुअल। आज जितना कंज्यूम किया वो एक्स पोस्ट कंजम्पशन है अभी, लेकिन फ्यूचर में क्या उम्मीद कर रहे हो वो एक्स एंटे है, समझे? तो अभी की वैल्यू, किसी भी कॉन्सेप्ट की अभी की वैल्यू निकाल लो आप, तो वो एक्स पोस्ट हो जाएगी। एक्स पोस्ट एडी का मतलब होता है actual level of AD in an economy. Ex post AS का मतलब actual level of AS in an economy. Ex post saving actual level of saving, ex post investment actual level of investment, ex post consumption actual level of consumption in an economy. ध्यान रखना। अब मैंने एक बुक देखी, उसमें क्वेश्चन था कि हम जो इस चैप्टर के अंदर कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, एक्स एंटे वाले पढ़ते हैं या एक्स पोस्ट वाले पढ़ते हैं? बाबू हम इस चैप्टर में एक्स एंटे कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं। हमेशा एक्सपेक्टेड, उम्मीद क्या है होने की, क्योंकि फैक्ट मान लो अभी देश के अंदर दस रुपए की सप्लाई है, क्या करें फिर, क्या करें? हम हमेशा देखते हैं सप्लाई ज़्यादा होनी चाहिए या कम होनी चाहिए। मान लो हम भविष्य में चाहते हैं कि सप्लाई सौ रुपए की हो, यानी एक्स एंटे सप्लाई सौ रुपए की हो, तो हम उसके लिए काम करते हैं, पॉलिसी बनाते हैं। तो इकोनॉमिस्ट पॉलिसी बनाते हैं भविष्य में होने वाली चीज़ों के लिए। तो हम जनरली एक्स एंटे वाले आइटम्स को स्टडी करते हैं, एक्स पोस्ट को भी करते हैं लेकिन एक्स एंटे को ज़्यादा करते हैं। उसी की बात इस चैप्टर में की गई है। तो एक्स एंटे एक्स पोस्ट की कहानी खत्म। अब दोस्तों एक नया क्वेश्चन जो छह नंबर के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछता हूं मैं एक्स एंटे एक्स पोस्ट होने के बाद कि एक देश में इक्विलिब्रियम इनकम कितनी हो, इक्विलिब्रियम इनकम या इक्विलिब्रियम नेशनल इनकम या इक्विलिब्रियम आउटपुट कितना हो, तो बाबू आंसर आएगा उतना हो जहां पर एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई एक दूसरे के बराबर हो, यानी देश की टोटल डिमांड और टोटल सप्लाई एक दूसरे के बराबर हो। जितना सामान लोग बेचना चाहते हैं उतना ही खरीदना चाहते हो, तो वहां पर जो भी लेवल ऑफ इनकम है वो देश के लिए इक्विलिब्रियम इनकम है, यानी बेस्ट इनकम है। ऐसा मत सोचो किसी देश के पास अनलिमिटेड इनकम होगी तो वो बढ़िया है। जहां पर देश के बायर्स और सेलर्स दोनों हैप्पी हों वहां पर जो इनकम है वो बढ़िया है। अब देखो ना, देश के सबसे खुशहाल देशों में Singapore, Sweden, Norway, Denmark, Finland, इनका नाम आता है। क्या इनकी इनकम दुनिया में सबसे ज़्यादा है? <laughs> ऐसा नहीं है। बस यहाँ पर क्या है कि डिमांड और सप्लाई का मैच चलता रहता है, ठीक है, वेलफेयर ज़्यादा है वहां पर, तो उन चीज़ों की बात नहीं करेंगे। जब डिमांड और सप्लाई एक दूसरे के बराबर होगी तो देश में इक्विलिब्रियम होगा मैक्रो इकोनॉमिक लेवल का, और वहां पर जो भी इनकम होगी उसको इक्विलिब्रियम लेवल ऑफ इनकम बोलेंगे। तो इसको मैं क्या बोलता हूं, क्वेश्चन आता है पेपर में, determination of equilibrium income and output कहां पर होता है, या फिर बहुत कम बुक में लिखा है, इसका दूसरा नाम है short run fixed price model. Actually हम लॉन्ग रन नहीं पढ़ रहे हैं इस चैप्टर में, माइक्रो इकोनॉमिक्स में सुना होगा शॉर्ट रन और लॉन्ग रन। देखो जी, मैक्रो इकोनॉमिक्स में शॉर्ट रन का मतलब होता है जब हम प्राइस की बात नहीं करते, यानी प्राइस को कांस्टेंट मान लेते हैं, उस टाइम को शॉर्ट रन बोलते हैं। लॉन्ग रन का मतलब प्राइस भी अपना खेल दिखाएगा, वो नहीं पढ़ रहे हम। तो शॉर्ट रन के अंदर अगर तुम्हें इक्विलिब्रियम इनकम डिसाइड करनी है तो उसकी दो अप्रोच है हमारे पास, दो अप्रोचेस हैं हमारे पास। एक का नाम है aggregate demand aggregate supply approach, इसके हिसाब से भी डिसाइड करना बता दूंगा। एक है सेविंग इन्वेस्टमेंट अप्रोच, इसके भी हिसाब से डिसाइड करना बता दूंगा। बस आप ध्यान रखना मेरे बातों को, बातें चलो जी ध्यान रखते हैं। हम्म, हम्म।
मैंने आपको एक्सेंट एक्सपोस्ट पढ़ा दिया था ना, उसके बाद चलते हैं। ए ए ए, हाँ जी ध्यान रखना। चलो जी देखो, मैंने बोला जब देश में एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई एक दूसरे के बराबर होती है तो यहाँ पर जो भी इनकम होगी ये इक्विलिब्रियम इनकम होगी। स्टार कर दिया मैंने ऐसे ही। अब देखो दोस्तों, एग्रीगेट डिमांड का मतलब होता है C plus I, two sector economy में पढ़ रहे हैं हम, और आई के ऊपर हमेशा बार लगा रहे हैं। ए एस का मतलब क्या होता है? वाई। अब सुनो, ए एस का मतलब होता है वाई, और जब क्लास स्टार्ट करी थी आपको बताया था वाई का मतलब होता है कंजम्पशन प्लस सेविंग, है ना। तो मैं ए एस की जगह पर कंजम्पशन प्लस सेविंग लिख सकता हूं, लिख सकता हूं जी। तो ए एस की जगह पर मैं कंजम्पशन प्लस सेविंग लिख देता हूं, लिख दिया। थोड़ा सा दिमाग लगाना, कंजम्पशन से कंजम्पशन कट गया, इधर इन्वेस्टमेंट है, इधर सेविंग है। तो बोलते हैं जब एडी और एएस एक दूसरे के बराबर होते हैं तो वहां पर इन्वेस्टमेंट और सेविंग भी एक दूसरे के बराबर होंगे। तो ये भी एक इक्विलिब्रियम अप्रोच है। क्या सर दोबारा एक्सप्लेन करो। अबू मेरी बात सुनो, मैं बोलता हूं सबसे पहले आप एडी एएस अप्रोच को एक्सप्लेन करो, फिर इस पे आऊंगा, ढंग से बताऊंगा एक एक ढंग से। पेपर में क्वेश्चन आया एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई अप्रोच के हिसाब से इक्विलिब्रियम इनकम कैसे डिसाइड होती है वो बताओ। तो पॉइंट नंबर वन आप लिखोगे मीनिंग, मीनिंग में आप लिखोगे according to AD AS approach equilibrium level of income is decided at the point where AD is equal to AS. ठीक है जी। फिर एडी के बारे में बताओगे, एडी का मतलब सी प्लस आई होता है। एएस के बारे में बताओगे भैया ये वाई है, 45 डिग्री लाइन इसको बनाएंगे हम। फिर डायग्राम बनाओगे आप, इसके बाद बनेगा डायग्राम। डायग्राम में देखो जी, ये रहा एएस 45 डिग्री लाइन और ये रहा एडी। जहां पर ये दोनों एक दूसरे के बराबर हैं, यहां पर जो भी इनकम होगी ये इक्विलिब्रियम इनकम है, समझे। अब सेविंग इन्वेस्टमेंट अप्रोच के हिसाब से बताओ, पेपर में ये भी आती है बाबू। सेविंग इन्वेस्टमेंट अप्रोच के हिसाब से जहां पर सेविंग और इन्वेस्टमेंट एक दूसरे के बराबर होंगे वो पॉइंट इक्विलिब्रियम इनकम का होगा। तो सबसे पहले लिखोगे यहां पर मीनिंग, तो according to saving investment approach equilibrium income is determined at the point where ex ante saving is equal to ex ante investment. क्या बोल दिया मैंने, एक्सेंटे? हाँ, इनके लिए एक्सेंटे वर्ड यूज कर देते हैं। चाहते तो तुम एडी एएस में भी एक्सेंटे वर्ड यूज कर सकते थे, लेकिन बुकिश लैंग्वेज बता रहा हूँ, ना भी करो तो वो भी ठीक माना जाएगा। फिर एक्सेंटे सेविंग क्या होता है, एक्सेंटे इन्वेस्टमेंट क्या होता है बता देना। उसके बाद डायग्राम बनाना बहुत जरूरी है। सबसे पहले इन्वेस्टमेंट कर्व बनाऊं पीले रंग से, फिर सेविंग कर्व बनाऊं जहां मर्जी से निकाल दो। और सेविंग और इन्वेस्टमेंट ने एक दूसरे को इस पॉइंट पे काटा है, तो ये इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया, और इसके नीचे जो भी इनकम होगी ये इक्विलिब्रियम नेशनल इनकम होगी, समझ गए। अब भाई कोई भी इक्विलिब्रियम का क्वेश्चन आ जाए, जैसे कि मानो क्वेश्चन आया एडी और एएस की इक्वालिटी का। दोस्तों आपको एडी और एएस की बराबरी से ज्यादा बताना ये जरूरी है। जब एडी बड़ा होता है एएस से तो क्या होगा और एडी छोटा होता है एएस से तो क्या होगा डायग्राम में। यानी इस पॉइंट के इधर देखो तो ये एएस हरी लाइन ऊपर है तो यहां पर एडी छोटा है एएस से। इस पॉइंट के इधर हरी लाइन नीचे है तो एडी बड़ा है एएस से, यानी ये वाली लाइन ऊपर होगी ना। ऐसे ही यहां पर इधर saving is more than investment है, इधर investment is more than saving है। देखो ना यहाँ देखो, इसके बाद इन्वेस्टमेंट नीचे तो कम, यहाँ इन्वेस्टमेंट ऊपर तो ज़्यादा, सेविंग नीचे रह गई ना। ये पॉइंट ज़रूरी है बताने, तो देख लो जी, एक एक करके बता देता हूँ आपको मैं। पेपर के अंदर बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं भाई। देखो जी, मान लो एडी ज़्यादा है एएस से, तो डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है, तो ऐसे में प्रोडक्शन बढ़ेगा, सप्लाई बढ़ेगी, ये बोलेंगे। और अगर एडी एएस से कम होता तो ऐसे में सप्लाई कम है, प्रोडक्शन डिमांड ज़्यादा है, तो सप्लाई यानी प्रोडक्शन को बढ़ा दो। क्यों? प्रोडक्शन बढ़ाओगे तभी तो। अच्छा, एडी कम है, सप्लाई ज़्यादा है, सप्लाई ज़्यादा है तो भाई सप्लाई को कम करो ना, कम करोगे तो धीरे धीरे वो डिमांड के बराबर आ जाएगी। यहाँ सप्लाई कम थी, सप्लाई को बढ़ा दो, धीरे धीरे डिमांड के बराबर आ जाएगी, तो फिर से इक्विलिब्रियम आ जाएगा इकोनॉमी में। और जब इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होगी सेविंग से तब भी ऐसा होगा सेम चीज, और जब इन्वेस्टमेंट कम होगी सेविंग से तब भी सेम चीज ऐसी होगी। क्योंकि देख लो, जब AD is more than AS होता है ना, एडी का मतलब सी प्लस आई और सेविंग का मतलब सी प्लस एस, तो सी से सी गया तो investment is more than saving वाली फील आई है। तो जब AD is more than AS होता है तब investment is more than saving वाला बनता है। तो जब भी आप कोई भी अप्रोच एक्सप्लेन करोगे उसके डायग्राम के एक्सप्लेनेशन में आपको ये पॉइंट जरूर लिखने हैं, saving is more than investment या investment is more than saving होगा तो क्या होगा, what changes will take place in that case. Okay report है। यहां पर आपके दो बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्रैक होते हैं। अगला क्वेश्चन मैं बताऊंगा आपको इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर से। दोस्तों इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर को हम डिनोट करते हैं के से। इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर देखो नाम से पता लग रहा है, इन्वेस्टमेंट किसी चीज को मल्टीप्लाई कर रहा है, यानी इन्वेस्टमेंट किसी चीज को इंक्रीज कर रहा है। देखो इनकम के इंक्रीज होने से इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होती है नो डाउट, लेकिन इन्वेस्टमेंट के बढ़ने से भी इनकम मल्टीपल टाइम्स इंक्रीज होती है। मान लो कहीं पर इन्वेस्टमेंट इंक्रीज हुई है देश में, एक बंदे ने इन्वेस्टमेंट इंक्रीज की है, तो उसकी वजह से मान लो किसी ने इन्वेस्टमेंट किया है बीस रुपए का। तो किसी ना किसी बंदे की इनकम हुई होगी, बीस से बड़ी होगी, किसी के पास तो गए होंगे पैसे। फिर मान लो राहुल के पास ये पैसे गए हैं, तो राहुल ने कुछ पैसा खर्चा होगा, कुछ पैसा सेव कर लिया होगा, ठीक है। और फिर जो राहुल ने पैसा खर्चा है वो मिले सुरेश को, सुरेश कोई सामान बेचने वाला है, तो सुरेश के पास जो पैसे मिलेंगे इसने कुछ खर्चा किया होगा, कुछ सेव किया होगा, है ना। फिर मान लो ये पैसा खर्चा किया होगा, ये मिला अरुण को, अरुण ने फिर कुछ खर्चा किया होगा, कुछ सेव किया होगा। तो भाई ऐसे पैसा टूटता रहता है, मतलब एक बार इनकम जो बढ़ती है उससे देखो, अब इसने पैसा खर्च किया तो किसको मिला, सुरेश को, तो सुरेश की इनकम यहां बढ़ गई, यहां पर अरुण की इनकम बढ़ गई। तो एक अकेली इनकम से बहुत सारे लोगों की इनकम बढ़ती रहती है। इसको मैं टेबल के थ्रू बताना चाहूंगा आपको, एग्जाम में टेबल से आ जाता है कि explain the working of investment multiplier. लेकिन पहले मेरी बात सुनो, ये कह सकता हूं मैं डेल्टा का मतलब चेंज होता है, अगर इन्वेस्टमेंट बढ़ती है तो उसकी वजह से इनकम बहुत ज़्यादा टाइम्स बढ़ सकती है। तो इनकम का बढ़ना because of investment के बढ़ना है, जो भी वैल्यू आएगी उसको बोलते हैं मल्टीप्लायर के, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर। तो यार इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की डेफिनेशन बनेगी, it refers to change in income due to change in investment. Due to upon को ड्यू टू बोल सकते हो आसानी से, ठीक है। एक बार की हुई इन्वेस्टमेंट से इनकम मल्टीपल टाइम्स बढ़ जाती है देश में टोटल, यानी एक बार इन्वेस्टमेंट करोगे तो अगले बंदे की इनकम मल्टीपल टाइम बढ़े ना बढ़े, उसका ब्रेकआउट, वो खर्चा दूसरों तक टूट टूट कर पहुंचता है और दूसरों की इनकम ओवरऑल टोटल करोगे तो देश में ज्यादा इंपैक्ट आता है। तो this is investment multiplier. तो मल्टीप्लायर के अगर दोस्तों फॉर्मूले देखोगे तो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर का पहला formula change in income upon change in investment होता है। इसका दूसरा फॉर्मूला होता है वन अपॉन एमपीएस, और एक और फॉर्मूला है तीसरा one upon one minus MPC. और इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की बच्चे भूल जाते हैं, मिनिमम वैल्यू वन होती है और मैक्सिमम वैल्यू, मुझे पता है बच्चा जो यहां तक वीडियो देख चुका है तो बहुत बोर भी हो गया होगा, मैक्सिमम वैल्यू इन्फिनिटी होती है। अब मैं धीरे धीरे करके थोड़ा फास्ट ट्रैक पे चलता हूँ। पेपर में क्वेश्चन आ सकता है मल्टीप्लायर और एमपीएस का कैसा रिलेशन है, नेगेटिव रिलेशन है क्योंकि डिनोमिनेटर में है। मल्टीप्लायर और एमपीसी का कैसा रिलेशन है, पॉजिटिव रिलेशन है। आया हुआ है पेपर में क्वेश्चन इसलिए बता दिया, ठीक है। चलो जी, अब मैं टेबल से समझाऊंगा। आ, आ, हाँ, हम अज्यूम कर लेते हैं कि देश के अंदर पहला पहला लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट जो चेंज हुआ है वो थाउजेंड का है। इसमें से जो लोग पैसा खर्च करते हैं एमपीसी के हिसाब से 0.8। यार देखो मेरी इनकम बढ़ेगी, मैं सौ रुपये में से नब्बे रुपये खर्च कर दूंगा, किसी और की इनकम इंक्रीज होगी वो सौ रुपये में से शायद साठ रुपये, सत्तर रुपये या सौ के सौ खर्च कर दे। हर बंदा अलग पोर्शन ऑफ इनकम खर्च करता है, लेकिन हमने मान के चले हैं कि देश के अंदर सब लोग अपनी एडिशनल इनकम का 80% खर्च कर देते हैं, यानी एमपीसी 0.8 है। ये अज्यूम करके चले हैं तभी कॉन्सेप्ट आसान होगा। तो मैं यहाँ लिखता हूँ पहली पहली इन्वेस्टमेंट कितनी है, हज़ार रुपया। इसकी वजह से इनकम भी एक बंदे की हज़ार है, यानी इनने हज़ार की इन्वेस्ट किया तो किसी को तो हज़ार मिले। ये अज्यूम करके चल रहे हैं हम कि शुरू में डेल्टा आई डेल्टा वाई बराबर है। अब दोस्तों हज़ार जिसको भी मिले हैं वो उसका 80% खर्च कर देगा, तो कंजम्पशन कितना बदल जाएगा, कंजम्पशन बदल जाएगा, हज़ार का 80% निकालो, हज़ार मल्टीप्लाइड बाय 80% यानी 0.8, 800 आ जाएगा। अब ये 800 किसी का कंजम्पशन है, 800 मान लो मेरा कंजम्पशन है, तो मैंने किसी को दिए तो होंगे पैसे, सब्जी खरीदी होगी, तो जिसको दिए उसके पास 800 रुपए की इनकम बढ़ गई। अब ये भी इनकम आई है तो कुछ पोर्शन तो इसका खर्च करेगा, हम मान लेते हैं 80%। तो 800 का 80% कैसे निकालेंगे, 800 को 0.8 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 640 आ जाएगा। ठीक है, तो जिसको भी दिए होंगे उसकी इनकम 640 से इंक्रीज हो गई होगी। दोस्तों ये प्रोसेस चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, और लास्ट में देखोगे इनकम 5 टाइम्स बढ़ जाएगी, 5000 हो जाएगी। ये कैसे आया मेरे पास, ये अमाउंट कैलकुलेट करना सीखना है आपको। देखो जी, मल्टीप्लायर का एक फॉर्मूला और होता है one upon one minus M P C. इस क्वेश्चन में हमने एमपीसी अज्यूम कर रखी है 0.8, इसकी जगह 0.8 लिख दिया, तो वन अपॉन 0.2 यानी आंसर आ गया 5। मल्टीप्लायर की वैल्यू 5 आ गई। अब मल्टीप्लायर का एक फॉर्मूला और होता है delta Y upon delta I. मुझे निकालना है कि मेरी इनकम कितनी चेंज हुई है ये वाली, तो मैं कैसे निकालूं, मल्टीप्लायर जो कि कितना है 5, इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा जो पहला पहला चेंज इन इन्वेस्टमेंट था 1000, तो मेरे पास 5000 आंसर आ गया, यहाँ लिख दिया। इसका 80% चेंज इन कंजम्पशन होगा 4000। ये टेबल बनानी बहुत ज़रूरी है और टेबल की एक्सप्लेनेशन में ये कैलकुलेशन भी करनी बहुत ज़रूरी है, तब पूरे नंबर मिलेंगे। इसके ऊपर न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आ सकता है, इन तीनों फॉर्मूला को यूज़ करके हो जाएगा। आपके लिए मैंने कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी दिए हुए हैं, लेकिन दोस्तों इससे ऊपर की बात आपको बताऊंगा मैं। ये एक क्वेश्चन मेरे साथ यहाँ करो, देखो एमसीक्यू करते हैं, लिखा है बीच में थोड़ा ट्विस्ट लो ना, कॉन्सेप्ट बहुत सारे कर लिए हैं, थोड़ा सा ट्विस्ट ले लो, क्या जा रहा है। ठीक है, क्वेश्चन है consumption at zero level of income क्या कहलाता है? बाबू consumption at zero level of income E bar कहलाता है। क्या बोलते हैं इसको? ऑटोनोमस कंजम्पशन। चलो जी अगला, consumption curve intersect Y axis above point of origin. एक कंजम्पशन कर्व है वाई एक्सिस को कट करता है जो ओरिजिन के पॉइंट से ऊपर है। क्यों? Because of autonomous consumption.
है ना। कहीं लिखा है, लिखा है consumption expenditure is never zero, क्योंकि कंजम्पशन एक्सपेंडिचर कभी जीरो नहीं हो सकता, इस वजह से लैंग्वेज चेंज हो रखी है, फिर भी आंसर तुम्हारे सामने है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद मैं आपके सामने एक क्वेश्चन और शेयर करना चाहूंगा। हाँ, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन पे थोड़ी देर में आएंगे। अब मैं आपको महाभयंकर महाभयंकर क्वेश्चन कराना चाहूंगा। देखो दोस्तों, ये है जी, मैं बोलता हूं जब एक देश में एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई से ज्यादा है तो क्या होगा। आप बोलते हो जी सप्लाई बढ़ा लो, प्रोडक्शन बढ़ा लो, लेकिन मैं बोल रहा हूं aggregate supply aggregate aggregate demand aggregate supply से ज्यादा है और देश के अंदर फुल Employment भी है। फुल Employment, फुल Employment का मतलब सारे रिसोर्स इस्तेमाल हो गए हैं, जिस जिसको नौकरी देनी थी सबको नौकरी मिल गई है। अब क्या होगा, क्या ये दोनों सिचुएशन अलग है? जी हाँ अलग है। यहां डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तो तुम सप्लाई ज्यादा कर दो, सॉल्यूशन हो जाएगा। यहां डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तुम सप्लाई ज्यादा करने की कोशिश करोगे, सप्लाई ज्यादा हो नहीं सकती, क्योंकि देश में सारे रिसोर्स यूज हो चुके हैं, सबको नौकरी मिल चुकी है। तो दोस्तों ये स्पेशल सिचुएशन है, ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को बोलते हैं एक्सेस डिमांड। इस प्रॉब्लम में क्या होगा, डिमांड ज्यादा सप्लाई कम, सप्लाई तुम बढ़ा नहीं सकते, सप्लाई बढ़ा नहीं सकते तो सेलर्स ऐसे में प्राइस बढ़ाना शुरू कर देंगे, प्राइस लेवल बढ़ना शुरू हो जाता है। तो यहां पर प्राइस लेवल बढ़ना शुरू होगा और प्राइस जब लगातार बढ़ना लगे उसको महंगाई बोलते हैं, यानी इन्फ्लेशन। तो दोस्तों जो ये डिमांड और सप्लाई के बीच का गैप है ना, इसको हम एक्सेस डिमांड और इन्फ्लेशनरी गैप भी बोलते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। और इसके अपोजिट अगर आपको बताऊं, मान लो अगर एग्रीगेट डिमांड कम है एग्रीगेट सप्लाई से और देश में फुल Employment भी है, तो यार देखो प्रोडक्शन ज़्यादा डिमांड कम, तो सप्लाई ज़्यादा है डिमांड कम है, तो इसको तो एक्सेस सप्लाई बोलना चाहिए, लेकिन नहीं बोलते। भाई तुमने देश के अंदर फुल Employment कर दिया, बुरी बात है, अच्छी बात है, प्रोडक्शन जितना कर सकते थे उतना कर दिया, बुरी बात है, अच्छी बात है। तो सप्लाई की तरफ से तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं, प्रॉब्लम है डिमांड की तरफ से, डिमांड कम हुई है, तो इसलिए इसको डेफिशिएंट डिमांड बोलते हैं। डेफिशिएंट का मतलब कमी। तो देखे हो बुक में तो लिखा भी नहीं ऐसे जैसे मैंने बताया है, डेफिशिएंट डिमांड, और इसका दूसरा नाम है डिफ्लेशनरी गैप।
ठीक है जी, चलो जी, इसको डिफ्लेशनरी गैप क्यों बोलते हैं? देखो जी, जब डिमांड कम है सप्लाई ज्यादा है, तो सेलर्स के पास प्रोडक्शन ज्यादा है, वो उसको बेचने के लिए प्राइस कम करेंगे। जब प्राइस कॉन्टिन्यूस कम होता रहे तो उसको बोलते हैं डिफ्लेशन, तो इसकी वजह से डिफ्लेशन आ जाती है। अब पेपर में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बताओ जी इसका आउटपुट पे क्या फर्क पड़ेगा, देश में जो नौकरी है Employment पे क्या फर्क पड़ेगा? हम बताएंगे जी क्या फर्क पड़ेगा। देखो जी, सप्लाई ज्यादा है, डिमांड कम है, लोग सामान खरीद ही नहीं रहे, तो प्रोड्यूसर अब बोलेंगे प्रोडक्शन की जरूरत क्या है, वो प्रोडक्शन कम कर देंगे, आउटपुट कम हो जाएगा, इनकम भी कम हो जाएगी, तो लोगों की जरूरत नहीं नौकरियों के लिए, तो नौकरियां भी गिरने लग जाएगी। तो यहां पर ये सब में गिरावट आएगी, समझ रहे हो। इसका डायग्राम देखो जरा, मैं आपको इन्फ्लेशनरी गैप और डिफ्लेशनरी गैप का डायग्राम बनाऊंगा, समझो जरा। ये देखो जी, मान लो ये एक देश का एग्रीगेट सप्लाई कर 45 डिग्री लाइन, और हम आज सोचते हैं भविष्य के लिए कि एक देश में एग्रीगेट डिमांड इतनी होनी चाहिए, एग्रीगेट डिमांड इतनी, ये डिजायर किया हुआ, डिजायर्ड सोचा है। कब? जब देश में फुल Employment हो जाए तो एग्रीगेट डिमांड इतनी होनी चाहिए, ठीक है। यहां पर एक्स एक्सिस पे इनकम एंड Employment लिखेंगे, तो देश में इक्विलिब्रियम पॉइंट ये होगा और आउटपुट ये होगा। ये सोचा है अभी कि जब देश में फुल Employment होगी तो ये एडी कर्व होगा और फुल Employment पे आउटपुट इतना होगा। जब होगी, मान लो 1 जनवरी को सोचा कि देश में 31 दिसंबर को साल के एंड में फुल Employment हो जाएगी और ये एग्रीगेट डिमांड होगी, ये प्रोडक्शन होगा। सोचा ही है ना, जब 31 दिसंबर आ जाएगा क्या सच में फुल Employment होगी या सच में इतनी ही डिमांड होगी? डिमांड सच में इतनी ही हुई तो ठीक है, 31 दिसंबर वाले टाइम को डिमांड इससे ज़्यादा भी हो सकती है और इससे कम भी हो सकती है। मान लो मैं बोलता हूं आपसे 31 दिसंबर जब नज़दीक आया और डिमांड इससे ज़्यादा निकली, क्या निकली? ज़्यादा निकली, कलर चेंज कर लेता हूं, डिमांड इससे ज़्यादा निकली तो मैं बोलूँगा एक्चुअल डिमांड ज़्यादा है। तो दोस्तों जब सोच ही रखा था कि फुल Employment पे इतना प्रोडक्शन कर सकते हैं, देश जब डिमांड इतनी कर रहा है तो प्रोडक्शन की इतनी ज़रूरत है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि फुल Employment पे तो इतना ही प्रोडक्शन हो सकता है। जब हमने देखा कि जब देश में फुल Employment होगी तो हम इतना सामान बना सकते हैं, लेकिन जब वो दिन नज़दीक आया तो हम इतने सामान की रिक्वायरमेंट कर रहे हैं, it is not possible. तो ये गैप फालतू की डिमांड हो रही है, तो this gap is called फालतू का डिमांड, यानी एक्सेस मतलब फालतू, एक्सेस डिमांड।
इस डिमांड कर्व और इस डिमांड कर्व के बीच में गैप, ये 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 गैप, सारे गैप एक्सेस डिमांड होंगे। यार मुझे एक जगह दिखाना है मार्क करके, तो यहां पहले से गैप है तो यहां दिखा देते हैं, इसको बोलेंगे एक्सेस डिमांड, समझे? आप इन्फ्लेशनरी गैप भी लिख सकते हो, ऐसी बात नहीं है। लेकिन वापस आते हैं डायग्राम पे, आप मेरी बात समझना जरा, मैं डायग्राम के बारे में वापस बोल रहा हूं। देखो जी, मैंने बोला जी देश में जब फुल Employment होगी तो इतनी डिमांड सोची है, इतनी डिमांड सोच रखी है, अगर डिमांड ज्यादा निकली तो एक्सेस डिमांड हो जाएगा, लेकिन एक्चुअली डिमांड ज्यादा नहीं निकली, कम निकली पहले से, जितनी सोची थी उससे कम, एडी टू। तो हम बोल रहे थे कि देश के अंदर प्रोडक्शन इतना हो जाएगा, लेकिन देश बोल रहा है हमें इक्विलिब्रियम यहां चाहिए, प्रोडक्शन कम चाहिए, कम चाहिए, इससे कम, तो ये कमी है ना, तो this gap is called deficient demand, okay. और इन दोनों डिमांड कर्व के बीच का गैप मैं यहां से दिखा देता हूं, जहां मर्जी से आप दिखा सकते हो, this is also known as deficient. देखो जी, अगर डायग्राम आपको बनाना सीखना है तो आप पहले ऐसा डायग्राम बना लो सिंगल। अगर आप इसके ऊपर लाइन बनाते हो तो एक्सेस डिमांड का डायग्राम बन जाएगा, इसके नीचे लाइन बनाते हो तो डेफिशिएंट डिमांड का डायग्राम बन जाएगा। जो आप लाइन बनाओगे दूसरी, वो डॉट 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 करके बना देना, बस ध्यान रखना पहली लाइन डिजायर्ड होगी, डिजायर्ड का मतलब होता है एक्सेंटे, और अगर ऊपर वाली लाइन एक्चुअल हुई तो एक्सेस डिमांड का डायग्राम, नीचे वाली लाइन एक्चुअल हुई तो डेफिशिएंट डिमांड का डायग्राम। पेपर में क्वेश्चन आया हुआ है, पहले से डायग्राम बना बनाया दिया हुआ है और आपसे पूछा हुआ है कौन सा एक्सेस डिमांड का है, कौन सा डेफिशिएंट डिमांड का, बता दो, बता देना भाई। यार इतना आ जाएगा क्वेश्चन, एक्सेस डिमांड क्या होती है, इसका इंपैक्ट क्या होता है, आपको बताना है। देखो जी, इंपैक्ट की बात चल रही थी, मैंने बता दिया इनकम आउटपुट पे क्या होता है डेफिशिएंट डिमांड का। एक्सेस डिमांड का कोई इंपैक्ट नहीं होता, इनकम आउटपुट कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ ही नहीं सकता, नो इंपैक्ट। Employment पे नो इंपैक्ट, नौकरियां वोकरियां कुछ नहीं बढ़ती क्योंकि सप्लाई बढ़ ही नहीं सकती यहां पर, तो यार डिमांड ऑलरेडी ज्यादा है। ठीक है जी, क्वेश्चन आता है कि इनको ठीक कैसे करें, ठीक कैसे करें। मान लो जी एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई से ज्यादा है एट फुल Employment, ये तो एक्सेस डिमांड की प्रॉब्लम है, इसको ठीक कैसे करें? अब वो अगर इसको करेक्ट करना चाहते हो ना तो करेक्ट करने का एक ही तरीका है कि डिमांड को कम करवाओ। और डिमांड को कम करवाने के हमारे पास दो तरीके हैं, एक है मनी सप्लाई के थ्रू जिसे बोलते हैं मॉनेटरी मेजर्स, और एक है गवर्नमेंट की बजट यानी फिस्कल पॉलिसी के थ्रू। अगर आप फिस्कल पॉलिसी की बात करो तो इसके दो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, एक सरकार का खर्चा और दूसरा देश का टैक्स रेट। अगर आप देश में डिमांड को कम कराना चाहते हो तो गवर्नमेंट से बोलो अपना खर्चा कम कर दे, गवर्नमेंट भी देश का हिस्सा है, गवर्नमेंट अगर खर्चा कम करेगी तो देश की टोटल डिमांड कम हो जाएगी, उससे ये सिचुएशन ठीक हो सकती है। या बोलो सरकार को टैक्स बढ़ा दे, टैक्स बढ़ाएगी तो लोगों के पास खर्च करने के लिए पैसा ही कम बचेगा, तो लोग वैसे ही कम पैसा खर्च कर पाएंगे, ठीक है, तो भैया एग्रीगेट डिमांड ठीक हो जाएगी। लेकिन मॉनेटरी मेजर की बात करो तो ये देश के अंदर मनी सप्लाई को कम करवाएगी, मनी सप्लाई कम करने से एग्रीगेट डिमांड कम होगी। अब दोस्तों मनी सप्लाई कैसे कम होती है, आप मेरी बात सुनना। देखो C R R, S L R, L R R, bank rate, repo rate, reverse repo rate, कितने सारे कॉन्सेप्ट पढ़े थे आपने margin requirement, money and banking वाले चैप्टर में, दोबारा देख लेना, ये कॉन्सेप्ट समझने हैं तो बहुत बढ़िया शांति से समझा रखे हैं। आप इनमें से किसी को भी इंक्रीज कर दो, मनी सप्लाई डिक्रीज हो जाती है। मॉनेटरी पॉलिसी काम करती है, मॉनेटरी पॉलिसी के जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक क्वांटिटेटिव इंस्ट्रूमेंट्स, ये सारे क्वांटिटेटिव है इसको छोड़कर, एक क्वालिटेटिव इंस्ट्रूमेंट, उसमें margin requirement, moral suasion, deficit financing, selective credit control वगैरह आते हैं। आपको दो ही पढ़ने हैं, मार्जिन रिक्वायरमेंट और मोरल सुएशन, ठीक है। यार इनमें से किसी भी रेशो को बढ़ा दो, इंटरेस्ट को बढ़ा दो, मनी सप्लाई कम हो जाएगी, एग्रीगेट डिमांड कम हो जाएगी। पेपर में इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है, ठा बोल देना। इसके अपोजिट भाई क्वेश्चन आ गया, ये नहीं आया, मान लो क्वेश्चन, क्वेश्चन आया है, ये क्या है, करेक्टिंग एक्सेस डिमांड। लेकिन दोस्तों अगर क्वेश्चन आया एग्रीगेट डिमांड कम है एग्रीगेट सप्लाई से एट फुल Employment, मतलब डेफिशिएंट डिमांड है, इसको कैसे ठीक करोगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। तो बाबू डिमांड यहां कम है, आप डिमांड को बढ़ा दो, प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। डिमांड को कैसे बढ़ाते हैं, उल्टा उल्टा कर दो, सरकारी खर्चा बढ़ा दो या टैक्स कम कर दो, या फिर इनमें से किसी भी रेशियो को कम कर दो, उससे मनी सप्लाई बढ़ जाएगी और एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाएगी। आपके लिए मैंने बहुत सारे क्वेश्चन आसान करे हैं, एक एक नंबर के एमसीक्यू आ सकते हैं। ईआरआर बढ़ेगा तो बताओ मनी सप्लाई पे क्या फर्क पड़ेगा, एसएलआर बढ़ेगा तो बताओ क्या फर्क पड़ेगा। अरे कुछ भी बढ़े मनी सप्लाई कम हो जाएगी, और कुछ भी कम हो मनी सप्लाई बढ़ जाएगी। मनी सप्लाई से इनका उल्टा रिश्ता होता है। ये बात आपको समझते हुए चलनी है। ओके रिपोर्ट, इससे पेपर में बहुत बहुत बार क्वेश्चन आए हुए हैं, मतलब एक्सेस डिमांड बताओ, डेफिशिएंट डिमांड बताओ, इनका डायग्राम बताओ, इनको करेक्ट कैसे करते हैं आप वो चीज बताओ, ठीक है। और, और अगर आपको बात बताऊं दोस्तों, अगर आपको ये लास्ट वाला टॉपिक बहुत ही ज्यादा डेप्थ में करना है, जैसे कि इसके अंदर मैंने छोटी-छोटी बातें आपको अगर मैं बताऊं कि देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने इस वीडियो को कंप्लीट किया है, लेकिन अगर आपको डिटेल में जाना है बिल्कुल ही, like if you want to go in the depth of excess demand deficient demand, बहुत तसल्ली से करना चाहते हो तो दोस्तों प्लेलिस्ट में जाओगे, मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई हुई है जिसका नाम है excess demand and deficient demand, search कर लो, मिल जाएगी। अगर आप मल्टीप्लायर की एंड तक न्यूमेरिकल के साथ जाना चाहते हो ना, आपको चाहिए न्यूमेरिकल की एक्सप्लेनेशन, धड़ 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 धड़, न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करने हैं इस चैप्टर के, तो बाबू न्यूमेरिकल के लिए प्रॉपर वीडियो बना रखी है। आप लिखोगे numericals of aggregate demand aggregate supply, playlist में जाओगे आपको वहां वीडियो दिख जाएगी प्रॉपर। जैसे मैंने बताया है ना, देखो जी मैंने बताया बुक्स में इस चैप्टर को तीन पार्ट में कवर अप किया हुआ है, किया हुआ है जी, किया हुआ है। कौन कौन से तीन पार्ट है बुक्स के अंदर भैया? ये तीन चैप्टर हैं, ये तीन चैप्टर हैं। इन तीनों चैप्टर की अलग अलग वीडियो बनाई हुई है, तीन वीडियो बनाई हुई है। इसके अंदर तो न्यूमेरिकल्स भी करके दिखाए हुए हैं, धड़ धड़ाधड़ धड़ न्यूमेरिकल भी चालू हैं, ठीक है। ये तीन वीडियो अलग अलग है, ये देखने की जरूरत नहीं है, मैंने ढंग से कवर अप कर दिया है, ठीक है, बहुत बढ़िया ढंग से कवर अप कर दिया है। अगर आप इसको मतलब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सब कुछ कवर अप कर दिया है, अगर आप फिर भी न्यूमेरिकल्स की तरफ जाओगे और इसको और डेप्थ में करना चाहोगे अपने दिल की तसल्ली के लिए, अगर आप समझते हो, अगर आपके पास बहुत बढ़िया टाइम है और लव सर ने अच्छा समझाया है, तो you guys can go for that. और दोस्तों मेरी तरफ से अगर आपको बताऊं तो मैंने आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर खल्ली बल्ली करा दिया है, समझ आ गया होगा आपको, उम्मीद करता हूं। आज के लिए फिर इतना ही दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।